हेलो दोस्तों, Aao Kare Tayari में स्वागत है। दोस्तों हम देख रहे हैं mppsc pre test series 2024। यह टेस्ट सीरीज mppsc के न्यू सिलेबस जो 2024 के लिए डिजाइन हुआ है उसके अकॉर्डिंग है। इस क्रम में हम UNIT 3 को कवर कर रहे हैं, mppsc के न्यू सिलेबस की UNIT 3 जो कि इंडियन GEOGRAPHY पे बेस्ड है। इस इंडियन GEOGRAPHY सेक्शन से हम 100 क्वेश्चन को देखेंगे। ये इंडियन GEOGRAPHY के मोस्ट इंपॉर्टेंट 100 क्वेश्चन होंगे। न केवल हम इन 100 क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे बल्कि इनकी डिटेल एनालिसिस करके पूरे टॉपिक को समझने की कोशिश करेंगे। यह टेस्ट नंबर 3 है। टेस्ट नंबर 1 एंड 2 जो कि mppsc की यूनिट 1 और यूनिट 2 को कवर कर रहा है, ऑलरेडी अपलोडेड है। दोस्तों यह, यह वीडियो आपके एग्जाम के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है क्योंकि जितना ज़्यादा आप एमसीक्यू के प्रैक्टिस करेंगे उतना ही इस एग्जाम के लिए आप प्रिपेयर होंगे। और इस जो ये वीडियो हम ला रहे हैं इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और उनकी पूरी एनालिसिस है, वो भी 100 क्वेश्चन की एनालिसिस आप एक घंटे में पा रहे हैं टॉपिक को समझते हुए। तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लीज़ अगर आपको पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। अब हम स्टार्ट करते हैं टेस्ट नंबर 1। दोस्तों इस टेस्ट को हम बाइलिंगुअल में ला रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 1 को देखते हैं। भारत का सबसे पूर्वी बिंदु किबिथू किस राज्य में स्थित है? India's eastern most point Kibithu located in which state? तो भारत का सबसे पूर्वी बिंदु कहाँ स्थित है? तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए अरुणाचल प्रदेश। भारत का सबसे पूर्वी बिंदु अरुणाचल प्रदेश में स्थित है और उसका नाम क्या है? किबिथू। ये क्या है? अरुणाचल प्रदेश का एक कस्बा है। ये सबसे स्थायी पॉइंट है, पूर्वी सबसे स्थायी पॉइंट है, स्थायी रूप से आबाद माना जाता है। ये एक ट्राई पॉइंट पे है, त्रिबंध, त्रिबिंदु पे स्थित है, जिसके एक ओर तो भारत है ही है और दूसरी ओर कौन सी है? भारत, और एक ओर तिब्बत की सीमा लगती है, तिब्बत मीन्स चाइना की सीमा लगती है, दूसरे ओर इसके म्यांमार की सीमा लगती है। यह प्रश्न पूछा गया है सबसे उत्तरी बिंदु, मोस्ट ईस्टर्न पॉइंट किबिथू कहाँ पे है? अरुणाचल प्रदेश में है। जब हम मोस्ट ईस्टर्न पॉइंट देख रहे हैं तो इसके साथ हमको सारी पॉइंट देख लेना चाहिए। जैसे मोस्ट नॉर्दर्न पॉइंट कौन सी है, सबसे उत्तरी बिंदु कौन से है? तो सबसे उत्तरी बिंदु को हम इंदिरा कॉल बोलते हैं, इंदिरा कॉल बोलते हैं। और सबसे दक्षिणी बिंदु सदर्न पॉइंट कौन सी है? सबसे दक्षिणी बिंदु को हम इंदिरा पॉइंट बोलते हैं, इंदिरा पॉइंट, पॉइंट दक्षिणी को इंदिरा पॉइंट और उत्तरी को Indira call, northern, most northern Indira col, in most southern point is the Indira point. And eastern तो क्वेश्चन में था, मोस्ट वेस्टर्न पॉइंट हम देखते हैं। मोस्ट वेस्टर्न पॉइंट कहाँ पे है? सर क्रीक, सर क्रीक जो कहाँ पे है? गुजरात में है, गुजरात पे है, ठीक है। तो इस तरीके से हम भारत के चारों बिंदुओं को देखते हैं। ईस्टर्न तो क्वेश्चन में गिवन था, ईस्टर्न कहाँ पे है? किबिथू, जो कहाँ पे पड़ रहा है? अरुणाचल प्रदेश में पड़ रहा है। और मोस्ट नदर्न इंदिरा पॉइंट है। अब मोस्ट सदर्न, मोस्ट नदर्न कौन सी है? इंदिरा कॉल है। मोस्ट सदर्न कौन सी है? इंदिरा पॉइंट है। और वेस्टर्न कौन सी है? वेस्टर्न जो है सर क्रीक है और ईस्टर्न किबिथू है। इस तरीके से हम प्रश्न में आते हैं तो सही जवाब हमारा हो जाता है option A Arunachal Pradesh. Next question की तरफ बढ़ते हैं। टाइगर्स हिल्स, टाइगर्स हिल्स पहाड़ियां किस राज्य में स्थित है? तो क्वेश्चन है टाइगर हिल कहाँ पे स्थित है?
टाइगर हिल कहाँ पे लोकेटेड है? तो दोस्तों टाइगर हिल्स पश्चिम बंगाल में लोकेटेड है। कहाँ पे लोकेटेड है? पश्चिम बंगाल में लोकेटेड है। और ये किस जिले में पड़ता है? पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग जिले में पड़ता है। ये ध्यान रखना है आपको कि टाइगर हिल्स दार्जिलिंग जिले में पड़ता है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, निम्न पर विचार कीजिए। यहाँ पे क्या है, उत्तर से दक्षिण की ओर सही क्रम में लगाना है। यहाँ पे हिल्स दी हुई है, कौन सी? मिसमी, अबोर, पटकाई और मिरी। इसको हमें कहाँ से लगाना है? उत्तर से दक्षिणी में लगाना है। सबसे उत्तर में मिसमी, सबसे उत्तर में कौन सी हो जाएगी? मिसमी हो जाएगी। मिसमी के नीचे कौन सी आ जाएगी? अबोर आ जाएगी। अबोर, अबोर के नीचे मिरी आ जाएगी। अबोर के बाद मिरी, मिरी के बाद पटकाई बुम, पटकाई बुम, पटकाई बुम। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? इस तरीके से हम देखेंगे तो सबसे ऊपर मिसमी, फिर सबसे ऊपर मिसमी, फिर अबोर, फिर मिरी, फिर पटकाई बुम। इसको आपको ध्यान रखना है। तो सही जवाब हो जाएगा one two four three, one two four three. Number one पे कौन सी होगी? सबसे ऊपर होगी। यहाँ पे हम देखते हैं तो एक बार फिर से मिसमी पहले नंबर पे होगी, फिर अबोर होगी, फिर मिरी होगी, मिरी, फिर होगी पटकाई बुम। One two four three, one two four three. इस तरीके से हम देखते हैं जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कोका जलसंधि किनको अलग करती है? Which countries are separated by the Coco Strait? Coco Strait किसको अलग करती है? तो कोको स्ट्रेट अंडमान और कोको आइलैंड को अलग करती है। किसको अलग करती है? कोको जलसंधि भारत के अंडमान द्वीप तथा म्यांमार के कोको द्वीप को अलग करती है। अंडमान द्वीप, अंडमान इन कोको आइलैंड को अलग करती है। कोको आइलैंड किसका है? तो ये म्यांमार का है। तो भारत और म्यांमार को कौन अलग करता है? तो ये कोको स्ट्रेट, कोको जलसंधि किसको अलग करती है? भारत और म्यांमार को अलग करती है। जैसे यहाँ पे पहले देखते हैं अंडमान और निकोबार को कौन अलग करता है? तो अंडमान और निकोबार को टेन डिग्री चैनल अलग करता है। टेन डिग्री चैनल अंडमान और निकोबार को अलग करता है। अब मिनिकॉय और लक्षद्वीप को कौन अलग करता है? मिनिकॉय और लक्षद्वीप को हमें nine degree channel, nine degree channel separated Minicoy in Lakshadweep, Minicoy और मालदीव। एक और चैनल आप देख लेते हैं यहाँ पे eight degree channel, eight degree channel, eight degree channel किसको अलग करता है? मिनिकॉय और मालदीव को, मिनिकॉय और मालदीव को, मालदीव को, मालदीव को एट डिग्री चैनल अलग करता है। यहाँ पे हम देख रहे हैं प्रश्न में पूछा था कोको जल संधि किनको अलग करती है, कोको स्टेट किसको सेपरेट करती है? तो Coco Strait Andaman and Coco island of Myanmar को सेपरेट करती है। ठीक है, इसके अलावा हमने देखा यहाँ पे तीन चैनल को देखा, eight degree channel, nine degree channel and ten degree channel. Eight degree channel Minicoy और मालदीव को सेपरेट कर रही है। एट डिग्री चैनल किसको? मिनिकॉय और मालदीव को। और nine degree channel Minicoy and Lakshadweep को, मिनिकॉय और लक्षद्वीप को कौन? नाइन डिग्री चैनल, ध्यान रखना है आपको।
मिनिकॉय और लक्षद्वीप को। और 8 डिग्री चैनल किसको कर रही है? मिनिकॉय और मालदीव को। 9 डिग्री मिनिकॉय और लक्षद्वीप को, और 10 डिग्री अंडमान एंड निकोबार को। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यूपीएससी से लेके हर एग्जाम में कई बार ये पूछा जा चुका है क्वेश्चन। 8 डिग्री चैनल, 9 डिग्री, 10 डिग्री और कोको चैनल, हमने चार को देखा। एक बार फिर रिवाइज करिए। 8 डिग्री, सबसे पहले हम 8 डिग्री पे आते हैं। 8 डिग्री मिनिकॉय और मालदीव, 8 डिग्री किसको? मिनिकॉय और मालदीव को। 8 डिग्री चैनल मिनिकॉय और मालदीव को, 9 डिग्री चैनल 9 डिग्री मिनिकॉय और लक्षद्वीप को, और 10 डिग्री चैनल अंडमान एवं निकोबार को। इस तरीके से सही जवाब हो जाएगा कोको जलसंधि अंडमान और कोको द्वीप को अलग करती है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 5। निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा राज्य बांग्लादेश से अपनी सीमा नहीं बनाता? तो बांग्लादेश से कौन सा देश सीमा नहीं बनाता? तो यहाँ पे देखना है हमको कि ऑप्शन में कौन है, मेघालय, असम, मिजोरम, नागालैंड। तो यहाँ पे नागालैंड की सीमा बांग्लादेश से नहीं लगती है, ध्यान रखना है हमको, नागालैंड की सीमा बांग्लादेश से नहीं लगती है। और इसके बारे में हमको क्या देखना है, भारत की सर्वाधिक सीमा, भारत की जो सर्वाधिक सीमा है, जब स-, लैंड बाउंड्री सबसे ज्यादा किस किस के साथ लग रही है, तो बांग्लादेश से लगती है, बांग्लादेश से लगती है। अब बांग्लादेश से किस किस की सीमा लगती है एक बार हम यहाँ पे देख लेते हैं। जैसे बांग्लादेश से हमारी किसकी सीमा लग रही है, तो बांग्लादेश में प-, सबसे पहले असम की सीमा हमारे बांग्लादेश से लग रही है, नेक्स्ट पश्चिम बंगाल की लग रही है, वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल की सीमा लग रही है, नेक्स्ट मेघालय की सीमा, मेघालय की सीमा बांग्लादेश से लग रही है, और किसकी लग रही है, त्रिपुरा की लग रही है। पर यहाँ पे क्या है, नागालैंड, नागालैंड की सीमा नहीं लगती है। नागालैंड की सीमा किससे लग रही है, तो म्यांमार से लग रही है, म्यांमार से लग रही है। इस बात को हमको ध्यान रखना हो गया। इस state does not share the border with the Bangladesh, तो बांग्लादेश से बॉर्डर कौन शेयर नहीं कर रहा, तो नागालैंड शेयर नहीं कर रहा, ध्यान रखना आपको। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। भारत की मानक यमुनोत्तर रेखा निम्न में से किस राज्य से नहीं गुजरती है? तो भारत को क्या है, मानक यमुनोत्तर रेखा, इसको हम क्या कहते हैं, standard time meridian does not passes through which of the following state. किस स्टेट से जो इंडियन मेरिडियन है, स्टैंडर्ड टाइम मेरिडियन है, नहीं पास होती है। तो हम इसको एक साथ देख लेते हैं। जो हमारा स्टैंडर्ड मेरिडियन है, इंडियन स्टैंडर्ड मेरिडियन है, वो किस स्टेट से लगती है, तो सबसे पहले ये उत्तर प्रदेश से लगती है, उत्तर प्रदेश से, देन यूपी के बाद MP, देन छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़, उसके बाद उड़ीसा, उड़ीसा, देन आंध्रा, आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश। इतने देश से जो भारत की मानक यमुनोत्तर रेखा है। अब भारत की इंडियन स्टैंडर्ड मेरिडियन को हम क्या बोलते हैं, eighty two and half, eighty two half degree जो है वो भारत की मानक समय रेखा है। ये पांच राज्यों से गुजरती है, पहले यूपी, फिर MP, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। अगर इसको उत्तर से एक सही क्रम में मिलाने को कहा जाए तो ये यही सही ऑप्शन होगा, यूपी, फिर MP, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश।
तो प्रश्न के अकॉर्डिंग इसका सही जवाब क्या हो जाएगा कि भारत की जो मानक यमुनोत्तर रेखा है वह तेलंगाना से नहीं गुजर रही। यहाँ हम देख रहे हैं आंध्रा से गुजर रही है, तो तेलंगाना से नहीं गुजर रही। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी तेलंगाना, इसका सही जवाब हो जाएगा। भारत को जो इंडियन स्टैंडर्ड टाइम मेरिडियन है वह तेलंगाना से नहीं गुजर रही है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। इसमें निम्न कथनों पर विचार कीजिए और उपयुक्त कथनों में से कौन सा सही स्टेटमेंट गिवन है। असम भूटान तथा बांग्लादेश की सीमा से लगा हुआ है, बिल्कुल सही बात है। असम जो है, है भूटान और बांग्लादेश की सीमा से लगा हुआ है। पश्चिम बंगाल जो है भूटान और नेपाल की सीमा से लगा हुआ है, ये भी बिल्कुल सही है। मिजोरम जो है बांग्लादेश म्यांमार की सीमा, बांग्लादेश और म्यांमार की सीमा से लगा, बिल्कुल सही है। तो इसमें से कौन से सही है? तो सारे जवाब ऑप्शन ए 1 2 3 तीनों सही है। यहाँ फिर से एक बार देख लेते हैं। Assam border with Bhutan in Bangladesh, Assam का बॉर्डर किससे? भूटान इन बांग्लादेश से। West Bengal border with the Bhutan in Nepal, in Mizoram border with the Bangladesh in Myanmar. All these are right, so answer will be option A 1 2 3। Next question, question number 8, Puducherry का क्षेत्र विभाजित किया जाता है। यहाँ पे हम देख रहे हैं पुदुचेरी तीन भाग है। यहाँ पे सबसे पहले हम देख लेते हैं पुदुचेरी के तीन भाग है, कौन कौन से हैं? तो एक को हम बोलते हैं राइकल, कराइकल, माहे, माहे और यनम। तो कराइकल कहाँ पड़ता है? कराइकल हमको तमिलनाडु में देखने को मिल जाता है। माहे हमको कहाँ पे मिलता है? केरला में मिलता है, केरला का पार्ट है माहे। और यनम कहाँ पे है? यनम आंध्रा में है, आंध्रा में है, आंध्र प्रदेश में है, आंध्र प्रदेश में है। तो हम जो पुदुचेरी है, जो पुदुचेरी है किन राज्यों से मिलकर बना हुआ है? तो यहाँ पे देखें हमने तमिलनाडु, केरला और आंध्र प्रदेश। अब ये सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, तमिलनाडु, केरला और आंध्र प्रदेश राज्यों से मिलकर बना हुआ है। तो पुदुचेरी के तीन भाग हैं, कराइकल, माहे, यनम। कराइकल तमिलनाडु में है, माहे केरला में है, यनम आंध्र प्रदेश में है। Puducherry divided the state of Tamil Nadu, Kerala in Andhra Pradesh. Come to the next question, question number 9। Bharat के निम्नांकित राज्यों में से किसके तीन तरफ अंतरराष्ट्रीय सीमाएं हैं? अंतरराष्ट्रीय सीमाएं किसके तीन तरफ हैं? तो त्रिपुरा, त्रिपुरा और सिक्किम। त्रिपुरा और सिक्किम की अंतरराष्ट्रीय सीमाएं तीन तरफ है, नागालैंड की तीन तरफ से नहीं है। जैसे हम अगर देखते हैं कि तीन तरफ से सीमा किसमें लग रही है, तो त्रिपुरा राज्य तीनों तरफ से कहाँ किससे घिरा हुआ है? तो बांग्लादेश से घिरा। त्रिपुरा के तीनों ओर क्या है? बांग्लादेश है, बांग्लादेश है। और सिक्किम के तीन ओर क्या है? सिक्किम के नॉर्थ में चाइना है, नॉर्थ में चाइना है, और वेस्ट में क्या है? वेस्ट में नेपाल है, नेपाल है, और ईस्ट में, ईस्ट में भूटान है, भूटान है। तो इस तरीके से देखते हैं कि state India has international border on three side. तो थ्री साइड से बॉर्डर हमें त्रिपुरा एंड सिक्किम में देखने को मिलता है। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? Correct answer will be option D, A and C both. तो नेक्स्ट क्वेश्चन, जास्कर और लद्दाख श्रेणी किसका भाग है? Zanskar and Ladakh range are part of. तो जास्कर और लद्दाख किसका पार्ट है? जास्कर और लद्दाख ट्रांस हिमालय का पार्ट है। किसका पार्ट है? ट्रांस हिमालय का पार्ट है।
ट्रांस हिमालय के कितने पार्ट हैं यहाँ पे हम देखते हैं, तो हो जाता है जास्कर, जास्कर, कारा, लद्दाख, लद्दाख और एक और पार्ट क्या है, काराकोरम, काराकोरम। यहाँ पे प्रश्न है Zanskar in Ladakh range are part of, part of trans Himalaya. Next question, Barail पर्वतमाला निम्न में से किन राज्यों में विस्तृत है? यहाँ पे देखते हैं बरैल पर्वतमाला कहाँ कहाँ पे है, तो बरैल पर्वतमाला हमको देखने को मिल जा रहा है यहाँ पे नागालैंड, नागालैंड में देखने को मिल जाता है, मणिपुर में देखने को मिल जाता है, असम में देखने को मिल जाता है और एक कौन सा है, मेघालय, मेघालय सिक्किम में नहीं है, मेघालय। तो बरैल पर्वत असम, मेघालय, मणिपुर, नागालैंड में देखने को मिलता है। तो सही जवाब हो जाएगा option D, Assam, Nagaland and Manipur. Sikkim में ना होकर ये मेघालय में देखने को मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 12, मोलेसिस बेसिन आप भारत में निम्न में से किस राज्य में पाएँगे? तो मोलेसिस बेसिन कहाँ पे है? तो मिजोरम में है, मिजोरम में है। कहाँ पे? मिजोरम में है। मोलेसिस बेसिन कहाँ है? ध्यान रखना है आपको, मोलेसिस बेसिन कहाँ है? तो मिजोरम में है, मिजोरम में मोलेसिस बेसिन हमको देखने को मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे हमको कोड करना है, करेक्ट कोड को मिलाना है, एक तरफ पासेस है, दूसरे तरफ स्टेट है। नेक्स्ट देखते हैं जो सिपकीला, सिपकीला पास कहाँ पे है? तो सिपकीला हिमाचल प्रदेश में है। मुलिंगला कहाँ है? उत्तरी उत्तराखंड में है। मुलिंगला कहाँ पे देखने को मिल जाएगा हमको? उत्तराखंड देखने को मिल जाएगा। बोमडिला अरुणाचल प्रदेश, बोमडिला अरुणाचल प्रदेश, बोमडिला कहाँ पे है? अरुणाचल प्रदेश है। इन बनिहाल जम्मू कश्मीर, बनिहाल जम्मू कश्मीर। फिर से एक बार देखते हैं, सिपकीला कहाँ पे है? सिपकीला हिमाचल प्रदेश, मुलिंगला, मुलिंगला उत्तराखंड, उत्तराखंड, बोमडिला अरुणाचल प्रदेश, इन बनिहाल जम्मू एंड कश्मीर है। सही ऑप्शन हो जाएगा one three B two C four D one, option D, option D. एक इस पासेस से रिलेटेड क्वेश्चन आपको ध्यान रखना है। सिपकीला, सिपकीला कहाँ पे हो रहा है? तो सिपकीला आपको हिमाचल प्रदेश, एक बार रिवाइज करना है। मुलिंगला उत्तराखंड है, बोमडिला अरुणाचल प्रदेश है, इन बनिहाल जम्मू एंड कश्मीर है, जम्मू एंड कश्मीर है। सही जवाब ऑप्शन डी। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 14, सफेद रेगिस्तान भारत के निम्न में से किस राज्य में स्थित है? White desert is located in which of the following state of India. तो व्हाइट डेजर्ट कहाँ पे है? सफेद रेगिस्तान, हम कच्छ के रन को सफेद रेगिस्तान बोलते हैं। किसको बोलते हैं? कच्छ के रन को, ध्यान रखना है। सफेद रेगिस्तान किसके बोलते हैं? है Rann of Kutch, Rann of Kutch को हम सफेद रेगिस्तान बोलते हैं। और रन ऑफ कच्छ कहाँ पे हमको मिलता है? तो रन ऑफ कच्छ हमको गुजरात के क्षेत्र में मिलता है, गुजरात में रन ऑफ कच्छ सिचुएटेड है। तो व्हाइट डेजर्ट कहाँ पे सिचुएटेड है? गुजरात में सिचुएटेड है, ध्यान रखना है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 15, हिमालय की निम्न चोटियों को पश्चिम से पूर्व की ओर सही क्रम में व्यवस्थित करिए। हमको क्या करना है? जो पीक्स हैं उनको कहाँ से किस ऑर्डर में करना है? वेस्ट टू ईस्ट के ऑर्डर पे करना है। तो मोस्ट वेस्टर्न कौन है? धौलागिरी, धौलागिरी। फिर उसके बाद कौन सा आ रहा है? Mount Everest, Dhaulagiri, Mount Everest, Kanchenjunga and Namcha Barwa, Namcha Barwa. तो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग सबसे जो मोस्ट में है, मोस्ट वेस्टर्न है वह धौलागिरी है, देन माउंट एवरेस्ट है, देन कंचनजंगा है, देन नमचा बरुआ है। तो option C will be correct.
Next question, question number 16, Mount Abu किस पर्वत श्रेणी का भाग है? Mount Abu is a part of which mountain range? तो माउंट आबू किस रेंज का पार्ट है? माउंट आबू अरावली पर्वत श्रेणी का पार्ट है। किसका? अरावली माउंटेन रेंज का पार्ट है माउंट आबू, ध्यान रखना है। ये कहाँ पे मिलता है? ये हमको राजस्थान जिले में, राजस्थान के माउंट आबू जिले में ही स्थित है। और, अम, अरावली की सबसे जो हाईएस्ट पीक है उसको क्या बोलते हैं? सब सर्वोच्च जो ऊ-, सबसे ऊंची चोटी है उसको बोलते हैं गुरु शिखर। इसको भी ध्यान रखना है, गुरु शिखर सबसे ऊंची चोटी है किसकी? अरावली की, अरावली की। नेक्स्ट क्वेश्चन, मालदा गैप किन पठारों को अलग करता है? Malda gap separate which plateaus? तो मालदा गैप किसको अलग करता है? तो मालदा गैप मेघालय इन छोटा नागपुर प्लेटू को अलग करता है। मेघालय, मेघालय और छोटा नागपुर। मेघालय किसका पार्ट है? प्रायद्वीपीय पठार, प्रायद्वीपीय भारत के पठार, जो कि हम छोटा नागपुर यहाँ टर्म कर रहे हैं, और मेघालय के पठार। मेघालय के पठार में क्या है? गारो खासी जयंतिया स्थित है। इसको हम राजमहल या गारो गैप भी कहते हैं। मालदा गैप को एक और नाम है, इसको भी आपको ध्यान रखना है, राजमहल, राजमहल या गारो गैप, राजमहल या गारो गैप भी बोलते हैं किसको? मालदा गैप को। और मालदा गैप प्रायद्वीपीय पठार और मेघालय के पठार को अलग करता है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18, कोलेरू झील किन नदियों के बेसिन के क्षेत्र का मध्य है? Kolleru lake situated in the middle of basin area which river? किस रि-, किस रिवर के बेसिन में है ये? बेसिन के मध्य में है कोलेरू झील? तो कृष्णा और गोदावरी नदी, कृष्णा और गोदावरी नदी के बेसिन के मध्य में कोलेरू झील स्थित है, ध्यान रखना। कोलेरू झील कहाँ है? कृष्णा और गोदावरी नदियों के बेसिन के मध्य में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 19, कौन सा पठार टिन धातु के भंडारण हेतु प्रसिद्ध है? Which plateau is famous for the reserve of tin metal? Tin metal के रिजर्व के लिए कौन सा फेमस है? तो Dandakaranya, Dandakaranya plateau famous for, uh, reserve of tin metal, ध्यान रखना है। और दंडकारण्य पठार कहाँ पे है? किस क्षेत्र को दंडकारण्य पठार में कौन से एरिया आता है? तो ये हमको उड़ीसा, छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र के क्षेत्रों में विस्तारित है। और ये अत्यंत ऊबड़ खाबड़ और अनुपजाई क्षेत्र है, लेकिन खनिज संसाधन के दृष्टि से यह अत्यंत महत्वपूर्ण है। यहाँ पे टिन धातु के भंडार प्रमुख रूप से मिलते हैं। कहाँ पे? दंडकारण्य के पठार में, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लुसाई पहाड़ी किन राज्यों में स्थित है? लुसाई पहाड़ी किन राज्यों में स्थित है? In which state are Lushai hills located? किस स्टेट में है? तो ये हमको त्रिपुरा और मिजोरम, कहाँ पे मिलेगा? त्रिपुरा और मिजोरम, जो मिजो पहाड़ियां भी कहलाती है। लुसाई हिल्स को हम क्या बोलते हैं? मिजो हिल्स भी बोलते हैं, मिजो हिल्स भी बोलते हैं, ध्यान रखना है। हम लुसाई हिल्स को मिजो हिल्स बोलते हैं। ये मिजोरम और त्रिपुरा राज्यों में स्थित एक पर्वतमाला है। पटकाई पहाड़ियों, जो पटकाई रेंज है उसकी भी एक उपश्रृंखला है मिजो हिल्स, ध्यान रखना है। तो मिजो हिल्स कहाँ पे है? त्रिपुरा और मिजोरम में है लुसाई की पहाड़ियां। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21, कर्नाटक के पठार के संबंध में निम्न कथन पर विचार कीजिए है। तो और क्या करना है, इसमें से कथन सत्य को हमको देखना है।
तो कर्नाटक के पठारी क्षेत्र में पश्चिमी घाट से संलग्न पर्वतीय एवं पठारी क्षेत्र को मलनाड कहते हैं। तो मलनाड क्या है? मलनाड कर्नाटक के पठारी क्षेत्र में पश्चिमी घाट से संलग्न पर्वतीय एवं पठारी क्षेत्र है। बिल्कुल सही, मलनाड जो है पश्चिमी घाट से संलग्न पर्वतीय एवं पठारी क्षेत्र है। इस पठार की सबसे ऊंची चोटी मुलनगिरी है। कृष्णा, कावेरी, तुंगभद्रा, शरावती यहाँ की प्रमुख नदियां हैं। बिल्कुल सही, तीनों ऑप्शन सही है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा उपयुक्त सभी। एक बार फिर से हम देखते हैं यहाँ पे about Karnataka plateau. The mountains in plateau are adjacent to the Western Ghat in the plateau regions of, of Karnataka is called Malnad. Malnad क्या है? वेस्टर्न घाट के जो टू रीजन है किसके? कर्नाट-, कर्नाटका के वेस्टर्न घाट से जो एडजेसेंट प्लेटू है उसको मलनाड कहते हैं। The highest peak of this plateau is Mullayanagiri. In Krishna, Kaveri, Tungabhadra and Sharavati are the main river of Karnataka plateau. All these options are correct, so answer will be option D, all of the above. Next question, Cherrapunji स्थित है। क्वेश्चन नंबर 22, चेरापूंजी कहाँ स्थित है? तो ये आपको पता होगा, जैसे ये कहाँ पे है? खासी पहाड़ियों में स्थित है। कहाँ? खासी पहाड़ियों में। चेरापूंजी ही नहीं, जो भारत के जो सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र है उसमें से चेरापूंजी और एक दूसरा क्या नाम है? मासिनराम। मासिनराम, ये दोनों कहाँ स्थित है? ये दोनों खासी की पहाड़ियों में स्थित हैं। और यहाँ की विशेषता क्या है चेरापूंजी और मासिनराम की? यहाँ पे दोनों दक्षिण पश्चिम जो साउथ वेस्ट मानसून होता है, दक्षिण पश्चिम मानसून और पूर्वोत्तर नॉर्थ ईस्ट मानसून, दोनों से जब रेनफॉल होता है तो यहाँ पे दोनों से रेनफॉल होती है। तो चेरापूंजी इज सिचुएटेड कहाँ पे सिचुएटेड है? On the Khasi hills, Khasi hills में सिचुएटेड है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 23, भारत में कौन सा वृक्ष समुद्र तल से सर्वाधिक ऊंचाई पर पाया जाता है? Which of the following tree is found at the highest height above the sea level? Sea level से हाईएस्ट हाइट पे कौन सा है? तो ये देवदार, देवदार के वृक्ष जो होते हैं वो सी लेवल से सबसे ज्यादा हाइट पे हो जाते हैं। इसकी हाइट क्या होती है? इसकी हाइट हमको 1500 से 2500 मीटर तक के देवदार के वृक्ष को हाइट मिलती है। ये कहाँ पाए जाते हैं? ये वेस्टर्न हिमालय जो है, वेस्टर्न पश्चिमी हिमालय में पाए जाते हैं देवदार के वृक्ष। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए देवदार। क्या है इसके बारे में? Main highest height above the sea level is a deodar. Question number 24, Tehri जल विद्युत परियोजना किन दो नदियों का संगम पर है? Tehri hydro electric project is at the confluence of which two river? किस टू रिवर पे टिहरी जल विद्युत परियोजना है? तो टिहरी भागीरथी एंड भीलंगाना, भागीरथी एंड भील-, भीलंगाना के संगम पर है, कॉन्फ्लुएंस पे कौन सा है? टिहरी जल विद्युत परियोजना। और ये कहाँ पे स्थित है? तो ये उत्तराखंड में स्थित है टिहरी जल विद्युत परियोजना। और टिहरी भारत का सबसे ऊंचा बांध है, ये भी ध्यान रखना हमको टिहरी के बारे में, ये सबसे ऊंचा बांध है, सबसे भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन है? टिहरी है।
किस दो नदियों पे कन्फ्लुएंस पे बना है, संगम पर बना है? भागीरथी और भीलंगाना नदियों के संगम पे बना है। ठीक है, ये ध्यान रखना है कहाँ पे है, उत्तराखंड पे है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 25, निम्न में से कौन सा स्थान भूकंप जोन 4 में स्थित नहीं है? कौन सा भूकंप जोन 4 में स्थित नहीं है? नई दिल्ली, उत्तराखंड, हिमाचल, ये सब किसमें आते हैं? 4 में आते हैं। क्या नहीं आता? भोपाल। भोपाल भूकंप जोन 4, अर्थक्वेक जोन 4 में कौन सा नहीं है? भोपाल नहीं है, ध्यान रखना है आपको। भूकंप जोन 4 में कौन सा नहीं है? भोपाल नहीं है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 26, कौन सुमेलित नहीं है? यहाँ पे हमको देखना है सुमेलित कौन नहीं है। तो यहाँ पे एटॉमिक सेंटर दिए हुए हैं और स्टेट दिया हुआ, ध्यान रखना। कैगा कहाँ पे है? कैगा कर्नाटक में है, रावत भाटा राजस्थान में है, काकरापार गुजरात में है, एन्नोर, एन्नोर कहाँ पे है? तमिलनाडु में है, ये ध्यान रखना है आपको। एन्नोर कहाँ पे है? तमिलनाडु पे, मेघालय में ना होकर तमिलनाडु में। तो सही जवाब ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे देखना कैगा कर्नाटक में है, रावत भाटा राजस्थान में है, काकरापार गुजरात में है और एन्नोर कहाँ पे है? एन्नोर तमिलनाडु में है। कुछ और सेंटर को देख लेते हैं, जैसे तारापुर। तारापुर कहाँ पे है? तारापुर कहाँ पे है? तो ये महाराष्ट्र में है, महाराष्ट्र में है, ध्यान रखना। और एक महत्वपूर्ण और तमिलनाडु देख रहे थे तो तमिलनाडु में कलपक्कम, कलपक्कम कहाँ है? तमिलनाडु में है। और एक दूसरा को का एक देख लेते हैं, यूपी। यूपी में कौन सा सेंटर है? नरौरा, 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 ध्यान रखना है आपको, यूपी में नरौरा है। तारापुर कहाँ है? तारापुर महाराष्ट्र में है। कैगा कहाँ? कर्नाटक में है। रावत भाटा राजस्थान में है। काकरापार गुजरात में है। एन्नौर तमिलनाडु में है। और तमिलनाडु में कौन सा है? कलपक्कम है, ध्यान रखना है आपको। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते क्वेश्चन नंबर 27, भारत के पश्चिमी तट के सहारे कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग गुजरता है? Which national highway passes along the western coast of India? Western coast of India के सहारे कौन सा गुजरता है? तो नेशनल हाईवे 66, नेशनल हाईवे 66 जो कि किसके सहारे गुजर रहा है? पश्चिमी तट के सहारे। अब पूर्वी तट के सहारे कौन सा गुजरता है? तो ध्यान रखना है, पूर्वी तट के सहारे, पूर्वी तट के सहारे नेशनल हाईवे 16, जो 16 है वो पूर्वी तट के सहारे है और 66 पश्चिमी तट के सहारे है, ध्यान रखना है आपको। पश्चिमी तट के सहारे कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग गुजर रहा है? तो पश्चिमी तट नेशनल हाईवे 66 और पूर्वी तट, पूर्वी तट पे कौन आ जाएगा? नेशनल हाईवे 16, ये पूर्वी तट के सहारे गुजरता है। ये दोनों बिंदुओं को आपको ध्यान रखना है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, खाद्य सुरक्षा की दृष्टि से अंत्योदय अन्न योजना का प्रारंभ कब किया गया? Was Antyodaya Anna Yojana started from the point of view of food security? Food security के पॉइंट ऑफ व्यू से अंत्योदय अन्न योजना कब स्टार्ट हुई है? तो ये 2000, 2000 में अंत्योदय अन्न योजना भारत सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। कब किया गया है अंत्योदय अन्न योजना? 2000 में, 2000 में, 2000 में प्रारंभ हुआ, ध्यान रखना है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, कार्डमम की पहाड़ियां स्थित है, कार्डमम हिल्स आर लोकेटेड। तो कार्डमम हिल्स कहाँ पे लोकेटेड है? केरल तमिलनाडु की सीमा पे लोकेटेड है। कहाँ पे? On the border of Kerala in Tamil Nadu, Kerala in Tamil Nadu के।
बॉर्डर में स्थित है। आमाम की ही क्या है, पीक है अनाईमुड़ी, अनाईमुड़ी, और ये भारत की दक्षिण, सबसे दक्षिणतम स्थित है, दक्षिणतम पहाड़ी अनाईमुड़ी क्या है, मोस्ट सदर्न हिल्स है। सदर्न हिल्स कौन सी है, अनाईमुड़ी है, और सबसे ऊंची चोटी भी है। तो ध्यान रखना है कार्डमम की पहाड़ी कहाँ पे है, केरल और तमिलनाडु की सीमा में है, और इसी का क्या है, अनाईमुड़ी जो है पीक है, हिल्स है अनाईमुड़ी, और ये कहाँ पे, भारत के सबसे दक्षिण भाग में स्थित है। इस बात को ध्यान रखना है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी। निम्न कथनों पर विचार कीजिए और उसमें से कथन सत्य है उसको ऑप्शन सेलेक्ट करना है। पीट मृदा मुख्य रूप से डेल्टाई क्षेत्रों में पाई जाती है, बिल्कुल सही। जो पीट सॉइल है mainly found in the delta region, delta region में ही पीट सॉइल होता है। डेल्टाई क्षेत्रों में पीट मृदा की उपलब्धता के कारण मैंग्रोव वनस्पति का विकास हुआ, बिल्कुल सही। In the delta region mangrove vegetation has delta region mangrove vegetation has developed due to the availability of peat soil, बिल्कुल सही। मैंग्रोव वन कहाँ पे विकसित हो रहे हैं, पीट सॉइल जहाँ पे है डेल्टाई रीजन में। भारत के सुंदरवन डेल्टा क्षेत्र पर्णपाती वनों की बहुलता है, नहीं ये गलत है, क्योंकि सुंदरवन में किस पे है, पर्णपाती वनों की नहीं है, यहाँ पे कौन से सदाबहार वन पाए जाते हैं, यहाँ पे कौन से सदाबहार वन पाए जाते हैं, पर्णपाती वन नहीं पाए जाते। तो ये ऑप्शन गलत हो गया, सही जवाब हो गया option one in two. The Sundarban delta region India has abundance of deciduous, deciduous नहीं है, यहाँ पे डिसीडियस गलत होता है, तो correct answer will be option A one in two only. Next, Garhjat की पहाड़ियां किस राज्य में स्थित है? तो गढ़जात की पहाड़ियां कहाँ पे है, उड़ीसा में स्थित है, ध्यान रखना है आपको। In which state are Garhjat hills located? तो गढ़जात हिल्स कहाँ पे लोकेटेड है, तो उड़ीसा में। गढ़जात हिल्स किसमें है, उड़ीसा में है। और ये कौन से राज्य लगते हैं, उड़ीसा और झारखंड में। गढ़जात हिल्स उड़ीसा एंड झारखंड, झारखंड क्षेत्र को में कवर होती है गढ़जात की पहाड़ियां, ध्यान रखना है। अगले वर्ष की, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार कौन सा कथन असत्य है? असत्य कथन को देखना है। जनगणना आयुक्त डॉक्टर सी चंद्रमौली थे, बिल्कुल सही। भारत में विश्व की 17.5% जनसंख्या निवास करती है, बिल्कुल सही। भारत का लिंगानुपात पिछले दशक की तुलना में 13 अधिक है, 13 अधिक है, ये गलत है दोस्तों, क्योंकि 10 अधिक है, 10 अधिक है। अगले प्रश्न की ओर देखते हैं। सबसे कम जनसंख्या घनत्व अरुणाचल प्रदेश में है, बिल्कुल सही। तो सही जवाब क्या हो जाएगा, option C. India sex ratio is 13 more than in the last decade. तो 13 नहीं है दोस्तों, क्योंकि जब हम 2011 में देखते हैं तो 2011 का जो सेक्स रेशियो कितना है, 943 है, और 943 है। और 2001 का, 2001 का सेक्स रेशियो क्या था, 933 था, 933 है। तो कितना अलग है, 10, 10 है। यहाँ पे क्वेश्चन में 10 मोर होना चाहिए, तो क्वेश्चन में क्या गिवन है, 13 मोर गिवन है, 13 अधिक है, है कितना, 10 अधिक है, तो ये ऑप्शन गलत होता है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 33, तातीपाका तेल शोधनशाला अवस्थित है। तो तातीपाका ऑयल रिफाइनरी कहाँ पे लोकेटेड है? तो सही जवाब हो जाएगा तातीपाका कहाँ पे है, आंध्र प्रदेश में है, आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश।
तातीपाका तेल शोधन, तातीपाका ऑयल रिफाइनरी कहाँ पे है? आंध्र प्रदेश में है, आंध्र प्रदेश ध्यान रखना है, ये ओएनजीसी का है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 34, कौन से युग्म गलत सुमेलित है? ध्यान रखना, गलत को फाइंड करना। एक तरफ परियोजना है, प्रोजेक्ट है, उसके दूसरे तरफ रिलेटेड रिवर है। तो दुलहस्ती किस पे बना हुआ है? तो ध्यान रखना है दुलहस्ती चेनाब पे बना हुआ है, चेनाब पे, तो ये बिल्कुल सही है, दुलहस्ती चेनाब पे है। उरी कहाँ पे है? उरी झेलम में है, उरी झेलम में है। माता टीला कहाँ है? बेतवा नदी पे है। थीन परियोजना कहाँ है? थीन परियोजना सतलुज पे नहीं है, सतलुज पे नदी पर नहीं है। तो ये कहाँ पे है? ये रावी पे है। थीन कहाँ पे है? रावी, रावी पे है। थीन प्रोजेक्ट कहाँ पे है? रावी पे है, ध्यान रखना है, रावी पे है। तो दुलहस्ती कहाँ पे हो गया? दुलहस्ती चेनाब हो गया, उरी झेलम हो गया, माता टीला बेतवा हो गया, और थीन रावी में है, थीन रावी में है, ध्यान रखना है आपको। सतलुज में ना होकर थीन कहाँ है? रावी में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तुंगभद्रा नदी किस नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी, नदी है? Tungabhadra river is the longest tributaries of which river? किस रिवर की सबसे लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी है? तुंगभद्रा। तो तुंगभद्रा किसकी है? कृष्णा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है। लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी किसकी है? कृष्णा रिवर की, कृष्णा की लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी है तुंगभद्रा। अब तुंगभद्रा किसमें? कृष्णा के राइट साइड में है, सबसे बड़ी सहायक नदी है। और तुंगभद्रा अलावा और कौन सी नदियां हैं? तो यहाँ पे हम देखते हैं, अगर राइट लेफ्ट दोनों तरफ से देखते हैं तो हम राइट में देखते हैं कौन सी हमको मिल जाएगी, तो कोयना, कोयना भी किसकी है? कृष्णा नदी की सहायक नदी है कोयना। पंचगंगा, पंचगंगा इसको भी ध्यान रखना है। दूध गंगा, दूध गंगा ये सब किसकी है? कृष्णा नदी की सहायक नदी है। घाट प्रभा, घाट प्रभा और माल प्रभा, माल प्रभा ये कृष्णा नदी के क्या है? राइट ट्रिब्यूटरीज है। लेफ्ट में कौन सी आ जाती है? तो इसको भी हमको ध्यान रखना है। लेफ्ट ट्रिब्यूटरीज कौन सी है? तो मूसी, भीमा और मुनेरू। मूसी, भीमा, भीमा और मुनेरू, ये क्या है? लेफ्ट है। लेफ्ट में हमने देखा मूसी, भीमा, मुनेरू, और राइट में कोयना, पंचगंगा, दूधगंगा, घाटप्रभा, मालप्रभा, तुंगभद्रा, ये सब क्या है? कृष्णा नदी के सहायक नदी है। और कृष्णा नदी का उद्गम कहाँ से होता है ये भी हमको ध्यान में रखना है। कृष्णा, कृष्णा का उद्गम कहाँ पे हो रहा है? महाराष्ट्र से हो रहा है। महाराष्ट्र कहाँ? महाराष्ट्र के कहाँ पे? महाबलेश्वर के पास से, महाबलेश्वर के पास से कृष्णा नदी का उद्गम होता है, जो पश्चिमी घाट के करीब है। अगले प्रश्न की ओर ध्यान रखना है मुझे, क्वेश्चन नंबर 36, कौन सी कृत्रिम झील है? आर्टिफिशियल झील कौन सी है इसमें से? तो आर्टिफिशियल झील कौन सी है? कोडाई कनाल, तमिलनाडु। कोडाई कनाल जो है ये क्या है? आर्टिफिशियल झील से कहाँ पे स्थित है? ये तमिलनाडु पे है। तमिलनाडु के कोडाई कनाल जो है एक कृत्रिम झील है, ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर 37, इसमें कौन से युग्म सुमेलित है? ध्यान रखना है। तो कपिल धारा कहाँ पे है? कपिल धारा प्रपात गोदावरी में नहीं है। कपिल धारा कहाँ पे है? कपिल धारा नर्मदा नदी पे है, नर्मदा नदी पे। कपिल धारा, धुआंधार, ये सब किस पे है? नर्मदा नदी पर स्थित है। जोग शरावती पे है, बिल्कुल सही।
और शिव समुद्रम कावेरी नदी पे है, बिल्कुल सही। तो सही जवाब इसमें सुमेलित कौन है? ऑप्शन बी दो और तीन सुमेलित है। कपिल धारा किसमें है? कपिल धारा नर्मदा नदी पे है, नर्मदा नदी पे है। जोग किस पे है? जोग, अ, शरावती नदी पे है। शिव समुद्रम वाटर, वाटरफॉल किस पे है? एक कावेरी नदी पे है। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी दो और तीन, ये क्या है? करेक्ट है, करेक्टली मैच्ड है। अगले क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 38, निम्नलिखित में से कौन सा भौगोलिक रूप से ग्रेट निकोबार के सबसे निकट है? ग्रेट निकोबार के सबसे निकट कौन है? सुमात्रा द्वीप है, सुमात्रा आइलैंड है। सुमात्रा आइलैंड जो किसके नजदीक है? Most of the following geographical closest to the Great Nicobar. Great Nicobar के क्लोजेस्ट कौन है? सुमात्रा आइलैंड है, सुमात्रा। ग्रेट निकोबार द्वीप भारत के दक्षिण पूर्व क्षेत्र में स्थित है। ये भौगोलिक रूप से इंडोनेशिया का कौन सा है? सुमात्रा। सुमात्रा किसका? इंडोनेशिया का सुमात्रा के नजदीक है। अब भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु हमने देखा कौन सी है? दक्षिणतम बिंदु कौन सी? इंदिरा पॉइंट। ये भी कहाँ पे है? ये ग्रेट निकोबार में है। ग्रेट निकोबार में कौन सा है? इंदिरा पॉइंट है, जो कि इंदिरा पॉइंट है, जो कि दक्षिणतम बिंदु है, ध्यान रखना है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 39, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और गलत है उसको गलत को हमको देखना है। तो भारत के हिमालय केवल पांच राज्यों में फैला है, ये बिल्कुल गलत। पांच राज्यों में हिमालय ना फैल के कहाँ कितने राज्यों में है? ग्यारह राज्यों में, इलेवन स्टेट में हिमालय है। India Himalaya separate over five, five नहीं इलेवन स्टेट में स्प्रेड कर रहा है। इसमें इलेवन स्टेट कौन कौन से हैं इसमें ध्यान देख लीजिए। हिमालय किसमें है? ग्यारह राज्यों में। इसमें से हम देखते हैं हिमाचल प्रदेश, हिमाचल और कौन से हैं? हिमाचल, उत्तराखंड, हिमाचल, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, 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 त्रिपुरा, मिजोरम, मेघालय, मेघालय एंड असम। असम इन इलेवन स्टेट में हिमालय स्प्रेड किया हुआ है। तो फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ये गलत हो जाएगा, हिमालय ग्यारह राज्यों में फैला हुआ है। सेकंड ऑप्शन, पश्चिमी घाट केवल पांच राज्यों में फैले हुए हैं, ये भी गलत। पश्चिमी घाट पांच में नहीं, छह में है। तो पश्चिमी घाट कितने क्षेत्र में है? वेस्टर्न घाट सिक्स में है। इनको भी देख लीजिए वेस्टर्न घाट किस में आता है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम देखते हैं गुजरात, गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, कर्नाटक, केरला, केरला इन तमिलनाडु। इन छह स्टेट में हमारा वेस्टर्न घाट, वेस्टर्न घाट स्प्रेड कर रहा है। और हिमालय कितने में स्प्रेड कर रहा है? हिमालय इलेवन में कर रहा है। छह में वेस्टर्न घाट और हिमालय इलेवन स्टेट में स्प्रेड कर रहा है। तो first two are incorrect. Third one, Pulicat झील केवल दो राज्यों में फैली हुई है, बिल्कुल सही। पुलिकट जो है, पुलिकट लिखा है किस किस राज्यों में है? तो पुलिकट एक तो आंध्रा, आंध्रा एंड तमिलनाडु, दो राज्यों में सीमा लगाता है। कौन सा?
पुलिकट लेक। तो थर्ड ऑप्शन सही है। इसमें हमको गलत को फाइंड आउट करना है। क्वेश्चन में क्या है, गलत को फाइंड आउट करना है, तो गलत first two are the wrong options. तो यहाँ पे एक बार फिर से देखना है, हिमालय केवल पांच राज्यों नहीं, हिमालय ग्यारह राज्यों को कवर करता है, पश्चिमी घाट पांच नहीं छह को कवर करता है, छह को कवर करता है। इस तरीके से सही जवाब हो जाएगा option A. Next question, question number forty, उत्तर भारत के उप हिमालय क्षेत्र के सहारे फैले समतल मैदान को कहा जाता है। जो उत्तर भारत के जो समतल मैदान सहारे समतल मैदान को उसको क्या कहा जाता है? भाबर कहा जाता है, भाबर। और भाबर किसका क्षेत्र है? ये शिवालिक का क्षेत्र है, ये भी ध्यान रखना है, भाबर शिवालिक का क्षेत्र है। यहाँ पे जब नदियां पर्वतीय भाग से नीचे आती हैं तो पत्थर और चट्टानों के टुकड़े लाती हैं और टुकड़े जैसे भारी अवसादों का निक्षेपण पहाड़ों के किनारों पर कर देती हैं। इन्हीं अवसादों से क्या बनता है? भाबर का क्षेत्र बनता है। क्षेत्र के सहारे फैले समतल मैदान को भाबर कहते हैं। Next question, question number forty one, Bharat का सर्वाधिक आबादी वाला द्वीप कौन सा है? तो भारत का सबसे आबादी वाला द्वीप सालसेट है। The most populous island of India is a Salsette. और सालसेट कहाँ है? महाराष्ट्र प्रदेश के पश्चिमी तट पर स्थित है। कहाँ पे? महाराष्ट्र के पश्चिमी तट पर स्थित है सालसेट, जो सबसे मोस्ट पॉपुलस आइलैंड है सालसेट। क्वेश्चन नंबर 42, यहाँ पे क्या गिवन है? रिवर गिवन है और उससे स्टेट गिवन है, तो हमको ध्यान रखना है कि में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है। तो इंद्रावती, इंद्रावती झारखंड नहीं, इंद्रावती ये झारखंड गलत है। इंद्रावती कहाँ से निकलती है? तो इंद्रावती छत्तीसगढ़ से निकलती है। भीमा कहाँ से निकलती है? तो भीम किसकी? चंद्रभागा नदी का पार्ट है। यह कहाँ से निकलती है? कहाँ है? महाराष्ट्र, महाराष्ट्र, कर्नाटक और तेलंगाना, महाराष्ट्र, कर्नाटक और तेलंगाना क्षेत्रों में प्रवाहित होती है। लूनी राजस्थान में, बिल्कुल सही, लूनी राजस्थान में प्रभावित होती है। घाट प्रभा, घाट प्रभा केरल ना होके कहाँ पे होती है? कर्नाटक होती है, कर्नाटक, कर्नाटक होती है। तो इस तरीके से सही सुमेलित है लूनी राजस्थान। लूनी का कहाँ पे है स्प्रेड? केवल राजस्थान में है। इंद्रावती का कहाँ पे है? इंद्रावती का, इंद्रावती का छत्तीसगढ़ में है, झारखंड गलत है। भीमा का कहाँ पे है? महाराष्ट्र, कर्नाटक। घाट प्रभा का कर्नाटक है और लूनी करेक्ट है। लूनी कहाँ पे है? लूनी राजस्थान में है। तो इसमें से करेक्ट मैच कौन है? लूनी राजस्थान में है, ठीक है। इंद्रावती क्या हो जाएगा? छत्तीसगढ़ हो जाएगा। भीमा कर्नाटक, तेलंगाना एंड महाराष्ट्र है और घाट प्रभा कर्नाटक में है, कर्नाटक में है। Luni is the correct option. Next question 43, दक्षिण पश्चिम मानसून काल में निम्नलिखित स्थानों में सबसे कम वर्षा कहाँ होती है? तो दक्षिण पश्चिम में सबसे कम वर्षा कहाँ पे होगी? चेन्नई में हो जाएगी। तो चेन्नई में सर्वाधिक वर्षा हमको कहाँ से होती है? तो उत्तर पूर्वी मानसून से सबसे ज्यादा वर्षा चेन्नई में होती है, उत्तर पूर्वी मानसून से होती है, ना कि दक्षिण पूर्वी। तो सबसे कम कहाँ पे होगी? चेन्नई में होगी।
अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 44, वैतरणी नदी का उद्गम भारत के किस राज्य से होता है? तो वैतरणी नदी का उद्गम उड़ीसा से होता है। उड़ीसा, वैतरणी नदी कहाँ से निकलती है? उड़ीसा में निकलती है। और एक ध्यान रखना, वैतरणा भी है, वैतरणी उड़ीसा, और अगर वैतरणा आ जाए तो वैतरणा कहाँ से है? महाराष्ट्र से है। ध्यान रखना, वैतरणी कहाँ से निकलती है? तो उड़ीसा, उद्गम उड़ीसा में होता है। अगर वैतरणा आ रहा है तो उसका सही जवाब हो जाएगा महाराष्ट्र। क्वेश्चन नंबर 45, इसमें कारक दिए हुए हैं, उन कारकों को प्रत्यक्ष रूप से भारतीय मानसून को प्रभावित करते हैं। हमको सेलेक्ट करता है इनमें से कौन भारतीय मानसून को प्रभावित करते हैं। तो एल नीनो, ला नीना बिल्कुल प्रभावित करता है, वेस्टर्न डिस्टर्बेंस पश्चिमी विक्षोभ करता है, तिब्बत का पठार करता है, मकर रेखा, मकर रेखा का संबंध हमारे भारत के मानसून पे नहीं है। तो सही जवाब हो जाएगा 1 2 4, ऑप्शन डी 1 2 4 सही जवाब हो जाएगा। तो भारत के जो मानसून है उसको एल नीनो, वेस्टर्न डिस्टर्बेंस, पश्चिमी विक्षोभ और तिब्बत प्लेटू ये इम्पैक्ट करते हैं, बट मकर रेखा का संबंध भारतीय मानसून को में प्रभाव नहीं डालता है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 46, तमिलनाडु में शरदकालीन वर्षा अधिकांशतः किन कारणों से होती है? तो तमिलनाडु में शरदकालीन वर्षा किससे होती है? तो इससे होती है उत्तर पूर्वी मानसून से होती है। शरदकालीन वर्षा कहाँ पे होती है? हमने देखा अभी उत्तर पूर्वी मानसून में सर्वाधिक वर्षा चेन्नई में होती है। इसको शरदकाल की वर्षा कहते हैं। ये उत्तर पूर्वी मानसून इसका कारण होता है और इसको लौटता हुआ मानसून भी कहा जाता है। तो ध्यान रखना है, तमिलनाडु में शरदकालीन वर्षा किससे होती है? उत्तर पूर्वी मानसून, इसको लौटता हुआ मानसून भी कहते हैं, लौटता हुआ मानसून भी कहते हैं। और सर्वाधिक वर्षा हमको कहाँ मिलती है? तमिलनाडु या चेन्नई में उत्तर पूर्वी मानसून से मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और कौन सा कथन सही है, इसमें ध्यान रखना है। तो दक्षिण भारत के से उत्तर भारत की ओर मानसून की अवधि घटती है। बिल्कुल, जब हम the duration of monsoon decreases from southern India to northern India, southern India से नॉर्दर्न इंडिया की ओर अप्रोच करते हैं तो मानसून का जो लेवल है, अवधि है, वो क्या होती है? रिड्यूस होती है। सेकंड ऑप्शन, उत्तर भारत के मैदानों में वार्षिक वृष्टि की मात्रा पूर्व से पश्चिम की ओर घटती है। In the plains of northern India the amounts of annual rainfall decrease from east to west. अगर हम नॉर्दर्न पार्ट में देखते हैं तो जब हम ईस्ट से वेस्ट की ओर जाते हैं तो इसको जो इंटेंसिटी है उसकी क्या होती है, वर्षा की मात्रा है, अमाउंट है, वह कम होती है। तो ये भी बिल्कुल सही है। तो दोनों ऑप्शन सही हो जाएंगे। एक बार फिर हम देखते हैं कि दक्षिण पश्चिमी मानसून में दक्षिणी क्षेत्र में प्रवेश करती है और उत्तर की ओर जाती है, तो जहां पे प्रवेश करेगी वहां सबसे ज्यादा वर्षा होगी। तो जब हम साउथ से नॉर्थ की ओर बढ़ते हैं तो इसकी जो मात्रा होती है घटती जाती है। सेम अगर हम नॉर्दर्न एरिया में देखें तो क्या होता है, पश्चिम की ओर घटती जाती है। तो यहां से हम ये क्या हो रही, घटती जा रही है। ऑप्शन सही होते हैं।
48, भारत में निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में सबसे पहले मानसून का आगमन होता है? तो भारत में सबसे पहले मानसून का आगमन कहाँ पे होता है? अंडमान निकोबार में होता है। सबसे पहले अंडमान निकोबार में होता है। उसके बाद प्रवेश करती है फर्स्ट जून को लगभग केरल में प्रवेश करती है। तो सबसे पहले कहाँ पे होता है? सही जवाब हो जाएगा अंडमान निकोबार द्वीप में सबसे पहले होता है। क्वेश्चन नंबर 49, MAHATMA GANDHI जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो MAHATMA GANDHI जलप्रपात शरावती नदी पे है। इसका बहुचर्चित नाम क्या है? जोग, जोग जलप्रपात, जिसको हम MAHATMA GANDHI जलप्रपात नाम कर दिए हैं। MAHATMA GANDHI जलप्रपात सही ऑप्शन शरावती, शरावती। इसको फेमस नाम क्या है? Jog waterfall. Next question number 50, Himalaya से प्रवाहित होने वाली नदियों के संबंध में निम्न कथन में कौन सा असत्य है? हिमालय से which of the following incorrect regarding the river flowing from Himalaya, जो रिवर हिमालय से फ्लो करती हैं उनसे रिलेटेड क्या रॉन्ग है, इसको हमको फाइंड आउट करना है। तो यह नदियाँ बारहमासी नदियाँ हैं, बिल्कुल। These rivers are perennial river, हमेशा बहती हैं, बारहमासी हैं। यह नदियाँ सामान्यतः पूर्ववर्ती और अनुवर्ती होती हैं, बिल्कुल। These rivers are generally precedent and following, बिल्कुल सही है। यह नदियाँ नौवहन और सिंचाई के लिए प्रतिकूल है, नहीं, नौवहन और सिंचाई के लिए प्रतिकूल नहीं है, अनुकूल है। These are the unfavourable for navigation in irrigation, unfavourable नहीं, फेवरेबल है, तो ये ऑप्शन गलत होता है। हिमालय की नदियाँ युवा अवस्था में है, these rivers are young stage, तो ये, ये भी बिल्कुल सही है। तो इसमें गलत फाइंड आउट करना था, असत्य को फाइंड आउट करना था, तो ये असत्य है। ये क्या है? प्रतिकूल ना होके अनुकूल है, इस वजह से ये ऑप्शन। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। इसमें एक तरफ रिवर है, दूसरे तरफ उसका सोर्स है या ओरिजिन है, उद्गम स्थल है। तो देखते हैं हम मांडवी, मांडवी रिवर कहाँ से निकलती है? जम्बोती घाट बेलगाम से निकलती है, बिल्कुल सही। साबरमती नदी कहाँ? गिर गुजरात से निकलती है, नहीं, साबरमती गुजरात से न निकलकर इसका उद्गम कहाँ होता है? राजस्थान के उदयपुर जिले से होता है। राजस्थान के उदयपुर जिले से साबरमती नदी का उद्गम होता है, उदयपुर जिले से होता है। स्वर्ण रेखा छोटा नागपुर पठार और पेरियर अन्नामलाई, बिल्कुल करेक्ट है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाता है? साबरमती नदी कहाँ से? राजस्थान उदयपुर से उद्गम होती है, ना कि गिर राजस्थान से। अगले प्रश्न, लोकटक झील के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? लोकटक झील से रिलेटेड हमें रॉन्ग स्टेटमेंट को फाइंड आउट करना है। ऑप्शन ए को देखते हैं। यह उत्तर पूर्वी भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है, बिल्कुल सही ऑप्शन है। इस पर तैरते हुए द्वीप पाए जाते हैं जिन्हें स्थानीय भाषा में फुमड़ी या फुमदी कहते हैं, बिल्कुल सही। यह अपनी उत्पादकता एवं जैव विविधता के कारण मिजोरम की जीवन रेखा है, बिल्कुल गलत दोस्तों, मिजोरम की नहीं, ये कहाँ पे है? लोकटक कहाँ पे? मणिपुर की जीवन रेखा है। किसकी? मणिपुर की, ये ध्यान रखना है, मणिपुर की जीवन रेखा है, ना कि मिजोरम की। यह रामसर आर्द्र भूमि की सूची तथा मोन्ट्रेक्स रिकॉर्ड के अंतर्गत शामिल है, बिल्कुल सही। तो इसमें गलत फाइंड आउट करना है तो ऑप्शन सी गलत हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे मिजोरम की जीवन रेखा लोकटक झील को कहा गया है, जबकि लोकटक झील मणिपुर की जीवन रेखा है, ध्यान रखना मणिपुर की जीवन रेखा है। इसके बारे में क्या-क्या स्टेटमेंट है? तो ये उत्तर पूर्वी भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है, बिल्कुल सही। यहाँ पे तैरते हुए द्वीप पाए जाते हैं जिसे फुमड़ी या फुमदी कहते हैं।
यह अपनी उत्पादकता जैव विविधता के लिए मणिपुर की जीवन रेखा है और यह रामसर वेटलैंड और मोंटेक्स रिकॉर्ड में भी शामिल है। ये रहा लोकटक झील के बारे में। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 53। पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव अधिकांशतः भारत के किस भाग पर पड़ता है? तो पश्चिमी विक्षोभ का इंपैक्ट भारत के किस भाग पे पड़ता है? तो यह उत्तर पश्चिमी क्षेत्र पे पड़ता है। सही जवाब हो जाएगा नॉर्थ वेस्ट रीजन में ही जो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस से अफेक्टेड होता है। वेस्टर्न डिस्टर्बेंस है क्या, पश्चिमी विक्षोभ क्या है? ऐसे तूफान जो कैस्पियन या भूमध्य सागर से उत्पन्न होते हैं तथा उत्तर पश्चिम भारत के गैर मानसूनी वर्षा के लिए जिम्मेदार हैं। तो इससे क्या होता है, पश्चिमी विक्षोभ से गैर मानसून, गैर मानसून वर्षा होती है कहाँ पे, उत्तर पश्चिमी क्षेत्र पे। इसका उद्गम कहाँ से होता है, भूमध्य सागर से होता है, ध्यान रखना है। अगला प्रश्न, कौन से क्षेत्र में औसतन 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा क्षेत्र में शामिल है? Which are the following area receive rainfall more than 200 centimetre? 200 centimetre से ज्यादा रेनफॉल हमको कहाँ मिलती है? तो मासिनराम में बिल्कुल, चेरापूंजी में बिल्कुल, और, और कहाँ पे मिलेगी हमको? और पश्चिमी घाट में मिलेगी, पूर्वी घाट में 200 से ज्यादा नहीं होती। तो सही जवाब हो जाएगा 1 2 3, option D will be correct option. Mawsynram Cherrapunji और मेघालय राज्य में स्थित है, हमने पहले भी देखा, खासी पहाड़ियों में स्थित है, मेघालय, मेघालय प्लेटू के खासी पहाड़ियों में स्थित है। यह विश्व में सर्वाधिक वर्षा वाले क्षेत्र में शामिल है। यहाँ पे 200 सेंटीमीटर से ज्यादा वर्षा होती है, ध्यान रखना है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है। सर्वाधिक जैव विविधता कहाँ पाई जाएगी? तो उष्णकटिबंधीय वर्षा वन में, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में सबसे ज्यादा बायोडायवर्सिटी हमको देखने को मिलेगी। तो सर्वाधिक जैव विविधता ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट उष्णकटिबंधीय वर्षा वन में मिलती है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। यहाँ लिस्ट 1 लिस्ट 2 गिवन है, उसको हमको मैच करना है। उष्णकटिबंधीय वन, उष्णकटिबंधीय वन कौन से कहाँ पाए जाते हैं? तो ये साइलेंट वैली में पाए जाते हैं। उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन साइलेंट वैली में पाए जाते हैं। शंकुवृक्ष वन कहाँ पाए जाते हैं? कोनिफरस फॉरेस्ट कहाँ पाए जाते हैं? तो हिमाचल प्रदेश में कोनिफरस फॉरेस्ट हमको देखने को मिलेंगे। और कच्छ या मैंग्रोव फॉरेस्ट कहाँ पे होंगे? तो मैंग्रोव फॉरेस्ट हमको कहाँ पे मिलेंगे? सुंदरबन में मिल जाएँगे। मैंग्रोव फॉरेस्ट कच्छ वनस्पति कहाँ पे? सुंदरबन में। शंकुवृक्ष कहाँ पे? हिमाचल प्रदेश में। उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती हमको कहाँ मिलेंगे? तो ये राजस्थान में मिलेंगे, ये राजस्थान में मिलेंगे। तो सही जवाब इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी 4 2 1 3, ये सही जवाब हो जाएगा। तो एक बार फिर से देखते हैं, tropical evergreen forest, Silent Valley, coniferous Himachal, mangrove forest Sundarban and deciduous tropical dry deciduous Rajasthan. सही ऑप्शन 4 2 1 3। नेक्स्ट क्वेश्चन, अलमट्टी बांध, अलमट्टी डैम किस नदी पर स्थित है? तो अलमट्टी डैम कहाँ पे स्थित है? कृष्णा नदी पे। अलमट्टी या अलमाटी बांध कहाँ पे है? कृष्णा नदी पे है, कृष्णा नदी पे है। और कहाँ पे है कृष्णा नदी पे? कर्नाटक में स्थित है, कर्नाटक, उत्तरी कर्नाटक में स्थित है। ये क्या बहुउद्देशीय बांध परियोजना है, बहुउद्देशीय बांध परियोजना है अलमट्टी।
अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। मैतेई जनजाति समूह मुख्य रूप से निवास करती है। तो मैतेई कहाँ निवास करती है? तो ये मणिपुर की पहाड़ियों में, मणिपुर की पहाड़ियों में मैतेई निवास करती है। कहाँ? मणिपुर हिल्स में, मणिपुर की पहाड़ियों में, मणिपुर हिल्स में मैतेई जो है tribal group, Meitei tribal group कहाँ पे? मणिपुर हिल्स में, ध्यान रखना है। अगले प्रश्न की ओर, कल्पोंग जल विद्युत परियोजना, Kalpong hydro electric project, Kalpong hydro electric electric project located है, कहाँ पे लोकेटेड है? तो ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह पे है। कल्पोंग जल विद्युत परियोजना कहाँ है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह में है। अब भारत की नदी घाटी परियोजनाओं में से यह एक ऐसी परियोजना है जो किसी द्वीप पर बनी हुई है। कल्पोंग ऐसी जल विद्युत परियोजना है जो किसी द्वीप पे बनी हुई है, और किस द्वीप पे बनी हुई है? तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में बनी हुई है, ध्यान रखना, अंडमान निकोबार आइलैंड में बनी हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन 60, कौन सा युग्म गलत सुमेलित है? हमको रॉन्ग, रॉन्गली मैच्ड को फाइंड आउट करना, एक तरफ लेक्स है, दूसरी तरफ स्टेट है। तो सबसे पहले देखते हैं बेम्बनाद। बेम्बनाद कहाँ पे है? तो बेम्बनाद हमको केरला में देखने को मिलेगी, बिल्कुल सही मैच है। डिडवाना राजस्थान में देखने को मिल जाएगी। चेलामू कहाँ पे मिलेगी? सिक्किम में मिलेगी, यहाँ पे नागालैंड गिवन है, तो ये रॉन्ग ऑप्शन हो गया। चेलामू कहाँ पे मिलेगी हमको? तो ये सिक्किम में, सिक्किम में चेलामू मिलेगी। अब वुलर कहाँ है? जम्मू कश्मीर में, बिल्कुल सही। तो सही जवाब, जवाब क्या हो जाएगा इसमें? रॉन्ग, रॉन्गली मैच्ड कौन है? चेलामू नागालैंड। चोलामू कहाँ पे होगी? नागालैंड में ना होके कहाँ पे होगी? सिक्किम में होगी, सिक्किम में चोलामू होगी, तो ये रॉन्गली मैच्ड है। नेक्स्ट, जेट स्ट्रीम के संबंध में कथनों पर विचार कीजिए। Consider the following statement regarding jet stream. Jet stream के रिगार्डिंग हमको यहाँ पे स्टेटमेंट को देखना है, सत्य को फाइंड आउट करना है। यह ऊपरी वायुमंडल में अति तीव्र गति से चलने वाली वायु प्रवाह प्रणाली है, बिल्कुल सही। ऊपरी वायुमंडल में अति तीव्र गति से चलने वाली वायु प्रवाह प्रणाली है। नेक्स्ट, उष्णकटिबंधीय पूर्वी जेट स्ट्रीम दक्षिणी पश्चिमी मानसून की उत्पत्ति को प्रवाहित करती है, बिल्कुल। कटिबंधीय पूर्वी जेट स्ट्रीम दक्षिण पश्चिमी मानसून की उत्पत्ति को प्रभावित करती है, बिल्कुल सही। नेक्स्ट, कटिबंधीय पश्चिमी जेट स्ट्रीम के द्वारा उत्तर पूर्वी मानसून की उत्पत्ति में मदद मिलती है, ये भी करेक्ट स्टेटमेंट है। एक बार हम इसको इंग्लिश में देख लेते हैं। It is a very fast moving flow system in the upper atmosphere, very good. ये क्या है? जेट स्ट्रीम क्या है? Very fast moving air flow system है अपर एटमॉस्फेयर का। The tropical easterly jet stream को the origin of the south west monsoon, exactly. Subtropical western jet stream helps in the generation of north east monsoon, ये भी करेक्ट है। जो सब ट्रॉपिकल वेस्टर्न जेट स्ट्रीम है वो हेल्प करता है जनरेशन किसकी? नॉर्थ ईस्ट मानसून की। तो इस तरह से सारे ऑप्शन सही है और सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, ये हमारा सही जवाब हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। काली क्रांति, ब्लैक रिवॉल्यूशन रिलेटेड टू, तो ब्लैक रिवॉल्यूशन किससे रिलेटेड है? तो black revolution crude oil production से, कच्चा तेल उत्पादन से संबंधित है ब्लैक रिवॉल्यूशन। यहाँ पे और देख लेते हैं, जैसे फिश प्रोडक्शन से किससे है? फिश प्रोडक्शन किससे है? ब्लू रिवॉल्यूशन से है। ब्लू, ब्लू रिवॉल्यूशन फिश, मत्स्य कौन है? नीली क्रांति। नीली क्रांति क्या है? मत्स्य उत्पादन से है। और येलो रिवॉल्यूशन पीली क्रांति किससे है? सरसों, सरसों से है पीली क्रांति।
अब ब्लैक किससे है? कच्चा तेल से है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 63, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? एक तरफ संस्थान है, दूसरे तरफ स्थान है, इंस्टीट्यूट है और दूसरे तरफ लोकेशन है। भारतीय वन प्रबंधन संस्थान Jabalpur, Indian Institute of Forest Management Jabalpur, ये दोस्तों गलत है, जबलपुर में ना होकर फॉरेस्ट मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट कहाँ है? भोपाल में स्थित है, भोपाल में स्थित है। तो गलत, सुमेलित नहीं है, तो यही ऑप्शन हो जाएगा जो सुमेलित नहीं है। सब्जी अनुसंधान वेजिटेबल रिसर्च सेंटर कहाँ पे? वाराणसी में है, बिल्कुल करेक्ट। और गन्ना शुगर केन इंस्टीट्यूट कहाँ पे है? रिसर्च इंस्टीट्यूट लखनऊ में है। और दलहन पल्स रिसर्च इंस्टीट्यूट, दलहन अनुसंधान संस्थान कहाँ पे? कानपुर में है। ये तीनों बिल्कुल सही हैं। सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, भारतीय वन प्रबंधन संस्थान कहाँ पे है? भोपाल में है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1982 में इसकी स्थापना हुई थी। ये ministry of ministry of environment forest and climate change का क्या है? वित्त पोषित है, स्वायत्त इंस्टीट्यूट है ये, Indian Institute of Forest Management, जो कहाँ पे लोकेटेड है? भोपाल में लोकेटेड है। कब स्टैब्लिश हुआ? 1982 को हुआ। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 64, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का सर्वाधिक ग्रामीण साक्षरता वाला राज्य कौन सा है? ACCORDING TO 2011 census, which is the which is the state with the highest rural literacy in India? Highest rural literacy किसमें है? तो ये सही जवाब हो जाएगा केरल। केरल में हाईएस्ट रूरल लिटरेसी है। केरल किसके लिए? टोटल लिटरेसी के लिए सबसे पहले नंबर वन है, कुल साक्षरता। सेकंड है वीमेन, वीमेन लिटरेसी, महिला साक्षरता में नंबर वन है। नेक्स्ट है पुरुष साक्षरता में मेल लिटरेसी, पुरुष साक्षरता में भी नंबर वन है और ग्रामीण में भी नंबर वन है। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी केरला। केरला क्या है? Highest rural literacy in India है। ओके, 65, कौन सा क्षेत्र ज्वारीय ऊर्जा उत्पादन का प्रमुख क्षेत्र है? Following areas in the main areas of tidal energy production. Tidal energy production के लिए कौन सा है? एक गल्फ ऑफ खंभात है। खंभात की खाड़ी किसके लिए फेमस है? ज्वारीय ऊर्जा के उत्पादन के लिए सबसे फेमस है, महत्वपूर्ण खाड़ी है। कहाँ है? भारत के पश्चिमी क्षेत्र पे स्थित है। और कच्छ की खाड़ी भौगोलिक रूप से ज्वारीय ऊर्जा उत्पादन की क्षमता रखती है। इसी में क्या आता है? कच्छ की खाड़ी, जो कि हाईएस्ट पोटेंशियल है किसके लिए? टाइडल एनर्जी के लिए। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए खंभात की खाड़ी। क्वेश्चन नंबर 66, भूतापीय ऊर्जा पर आधारित मणिकरण विद्युत संयंत्र किस राज्य में अवस्थित है? Manikaran power plant based on the geothermal energy, geothermal energy पे बेस्ड है। मणिकरण पावर प्लांट किस स्टेट पे है? तो मणिकरण पावर प्लांट कहाँ पे है? हिमाचल प्रदेश में है। मणिकरण, मणिकरण जल विद्युत संयंत्र कहाँ पे है? तो ये हिमाचल प्रदेश में है। ये पाँच फाइव मेगावाट का क्षमता रखता है। भूतापीय विद्युत संयंत्र स्थापित हुआ था यहाँ पे। ये कहाँ पे है? पार्वती नदी पर, पार्वती घाटी में स्थित है। जो मणिकरण है कहाँ पे है? पार्वती घाटी पे स्थित है, जो पार्वती नदी पे है, जियोथर्मल। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वाधिक लिंगानुपात वाले प्रथम चार राज्य कौन से हैं? The first four state with है with the highest sex ratio. सबसे ज्यादा सेक्स रेशियो कहाँ पे है? तो नंबर वन, नंबर वन पे केरला। केरला, केरला में कितनी है?
1084, एक हज़ार चौरासी है। फिर तमिलनाडु आता है, तमिलनाडु में कितना है? 996 है। फिर आता है आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश में कितना है? 993। और फिर आता है मणिपुर, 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 फिर आता है मणिपुर, मणिपुर में कितना है? 992 है। ये क्या है? फर्स्ट फोर जो हाईएस्ट सेक्स रेशियो वाले हैं, केरला, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और मणिपुर। तो इस प्रश्न के अनुसार कौन सा हो जाएगा? इस प्रश्न के अनुसार ऑप्शन है केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और मणिपुर। यहाँ पे 2011 के अनुसार सर्वाधिक लिंगानुपात वाले प्रथम चार राज्य हैं। पहला केरल एक हज़ार चौरासी, दूसरा तमिलनाडु 996, थर्ड है आंध्रा 993 और फिर नेक्स्ट है मणिपुर 992 के साथ। क्वेश्चन नंबर 68, भारतीय उष्णकटिबंधीय मौसम विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? Indian Institute of Tropical Meteorology is located. Tropical Meteorology Institute कहाँ पे स्थापित है? तो ये पुणे में स्थापित है, पुणे, पुणे, पुणे में स्थापित है। कब स्थापित किया गया? तो 1962 में Indian Tropical Meteorology Institute located किया गया है, ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर 69, वन रिपोर्ट 2021 के अनुसार किस राज्य में सर्वाधिक वन क्षेत्र में वृद्धि दर्ज की गई है? In which state according to the forest report 21 has the maximum increase in the forest area been recorded? Forest area किसमें सबसे ज्यादा हुई? इसको भी हम लिस्ट देख लेते हैं। सबसे ज्यादा कहाँ पे हुई है? आंध्र प्रदेश में हुई है। आंध्र प्रदेश में कितना हुई है? 647 स्क्वायर किलोमीटर, स्क्वायर किलोमीटर हुई है। उसके बाद फिर दूसरे नंबर पे तेलंगाना में वृद्धि हुई है, तीसरे नंबर पे उड़ीसा में वृद्धि हुई है और चौथे नंबर में कर्नाटक में वृद्धि हुई है। तो सबसे ज्यादा कहाँ? आंध्रा, फिर तेलंगाना, फिर उड़ीसा, फिर कर्नाटक। तो सबसे ज्यादा वृद्धि कहाँ पे हुई है? तो ऑप्शन सी आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश में सबसे ज्यादा वृद्धि हुई है, 647 स्क्वायर किलोमीटर की वृद्धि हुई है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 70, 2011 की गणना के अनुसार सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या किस राज्य में निवासरत है? Maximum rural population reside in which state? Maximum rural कहाँ पे है? तो ये हिमाचल प्रदेश में। हिमाचल प्रदेश में सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या है। कितनी है? अप्रॉक्स 90% लोग कहाँ पे रहते हैं? रूरल एरियाज में रहते हैं हिमाचल प्रदेश में। अगला प्रश्न 71, निम्न में से कौन सा क्षेत्र जैव आरक्षित क्षेत्र का भाग नहीं है? जो जैव आरक्षित क्षेत्र हो जाता है पार्ट ऑफ बायोस्फीयर रिजर्व, तो इसमें कौन कौन से पार्ट होते हैं बायोस्फीयर रिजर्व के? तो सबसे पहले सबसे जो मोस्ट इनर होता है कोर होता है, देन बफर होता है, देन बफर, और सबसे बाहर में उसको ट्रांजिशन, ट्रांजिशन जोन बोलते हैं। तो कौन सा नहीं होता? क्रिटिकल क्षेत्र नहीं है इसमें, कौन सा नहीं है? क्रिटिकल जोन नहीं है। जो जैव आरक्षित क्षेत्र होता है उसमें कोर होता है, बफर होता है, संक्रमण होता है, क्रिटिकल नहीं होता। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 72, नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व क्षेत्र किन राज्यों में विस्तारित फैला है? Nilgiri biosphere reserve area extended in, Nilgiri biosphere कहाँ कहाँ पे है? तो ये तमिलनाडु, केरल और कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल और कर्नाटक के क्षेत्र में हमको मिलता है। नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व कब स्टेब्लिश हुआ? 1986 में स्थापित हुआ।
और 2000 में इसको यूनेस्को की लिस्ट में इसको शामिल किया गया, 2000 में शामिल किया गया। और कहाँ कहाँ पे है? तमिलनाडु, केरल और कर्नाटक में हमको ये देखने को मिलता है Nilgiri biosphere reserve. Question number 73, Bharat में सिंचाई के साधन के रूप में किसका उपयोग सर्वाधिक किया जाता है? इसको भी हम देख लेते हैं। सबसे ज्यादा हमको कुएं और नलकूप, यहाँ पे हमको लगभग 61.5% कुएं एवं नलकूप में होता है। उसके बाद, अ, नहरों में करीब 24.5% और तालाब में करीब, तालाब में 2.97% एंड अदर क्या है, अदर है, अदर आ जाता है 10.19%। तो मैक्सिमम पूछा है यहाँ पे, मैक्सिमम, अ, मोस्ट यूज्ड इरिगेशन कौन से हैं? मोस्ट यूज्ड में आ जाता है कुएं एवं नलकूप, कुएं एवं नलकूप का उपयोग सर्वाधिक किया जाता है। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर 74, हाल ही में हुए पार्वती काली सिंध चंबल ERCP link परियोजना के लिए किन राज्यों के मध्य समझौता हुआ है? Kali Sindh Chambal ERCP link project sign between किसके बीच में हुआ है? चंबल ERCP link परियोजना किसके बीच हुआ है? पार्वती, काली सिंध और चंबल की ERCP परियोजना है जो राजस्थान और मध्य प्रदेश के मध्य त्रिपक्षीय समझौता हुआ है। राजस्थान, मध्य प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश। और तीसरा पक्ष कौन है? सेंट्रल गवर्नमेंट, यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट, केंद्र सरकार। अगला प्रश्न, वंशधारा नदी जल विवाद किन राज्यों के मध्य है? तो वंशधारा विवाद किसमें? उड़ीसा और आंध्र प्रदेश के मध्य है, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश के मध्य स्थित है। अगला प्रश्न की ओर देखते हैं। एक तरफ खनिज क्षेत्र है, दूसरे तरफ राज्य है। हमको देखना है कालाहांडी कहाँ है? उड़ीसा में, बिल्कुल सही। खेतड़ी राजस्थान में, बिल्कुल सही। मझगांव मध्य प्रदेश में है। रानीगंज झारखंड में ना होकर कहाँ पे? पश्चिम बंगाल में है, पश्चिम बंगाल में है। तो रानीगंज कहाँ है? पश्चिम बंगाल में है, ध्यान रखना। काली कालाहांडी उड़ीसा, कालाहांडी कहाँ है? उड़ीसा है। खेतड़ी राजस्थान है। मझगवां, मझगवां मध्य प्रदेश है। रानीगंज कहाँ पे है? तो रानीगंज वेस्ट बंगाल है, वेस्ट बंगाल है। झारखंड गलत जवाब हो जाएगा। तो सही गलत युग्म को हमको पहचान करना है, तो ऑप्शन डी सही जवाब होगा। अगला प्रश्न, प्रसिद्ध कोयला खदान सिंगरेनी किस राज्य में स्थित है? तो सिंगरेनी कहाँ पे है? झारखंड में है। सिंगरेनी कहाँ पे है? झारखंड में है। और एक मध्य प्रदेश का है, मध्य प्रदेश में क्या है? सिंगरौली है। सिंगरौली अगर पूछता है तो मध्य प्रदेश, और सिंगरेनी पूछता है तो सिंगरेनी कहाँ पे है? झारखंड में। तो सही जवाब ऑप्शन डी झारखंड हो जाएगा। अगला प्रश्न, भारत की किस केंद्र शासित प्रदेश में सर्वाधिक साक्षरता दर है? तो भारत में सर्वाधिक साक्षरता दर कहाँ पे है? तो सबसे ज्यादा हमको साक्षरता दर भारत में लक्षद्वीप में देखने को मिलती है। कितना है? Ninety one, ninety one point eight percent है। और न्यूनतम साक्षरता वाला कौन सा है? दादर, दादर नगर हवेली, दादर नगर हवेली, ये क्या है? न्यूनतम है। और मैक्सिमम कहाँ है? लक्षद्वीप में 91.8% लिटरेसी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कथनों पर विचार कीजिए और असत्य कथन को हमको सेलेक्ट करना है। क्योंझर और मयूरगंज झारखंड राज्य में स्थित लौह अयस्क है, बिल्कुल गलत। क्योंझर और मयूरगंज मयूरभंज लौह अयस्क क्षेत्र जो कि उड़ीसा राज्य में स्थित है, ना कि झारखंड में। कहाँ पे है? क्योंझर और मयूरभंज कहाँ पे है? उड़ीसा में है, उड़ीसा, उड़ीसा में है। ऑप्शन में क्या दिया हुआ है? झारखंड। तो झारखंड क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। क्योंझर और मयूरभंज किस लिए जाना जाता है? क्योंझर और मयूरभंज ये लौह अयस्क का क्षेत्र है जो कि उड़ीसा में देखने को मिलता है मुझे। और छोटा नागपुर पठार को संसाधनों की प्रचुरता के कारण भारत का रूर प्रदेश कहा जाता है। ये बिल्कुल सही जवाब है। तो इसमें हमको असत्य को फाइंड आउट करना है, तो असत्य स्टेटमेंट कौन सा है? ऑप्शन ए, केवल एक है। क्योंझर और मयूरभंज लौह अयस्क क्षेत्र हैं जो कि उड़ीसा में हमको देखने को मिलता है। और छोटा नागपुर पठार कुछ संसाधनों के प्रचुरता के कारण भारत का रूर प्रदेश कहा जाता है। अगला प्रश्न 81 रिपोर्ट 2021 के अनुसार सर्वाधिक वनाच्छादित वाले राज्यों का घटता क्रम है। Decreasing order of the state with the most forest cover, most forest cover का डिक्रीजिंग ऑर्डर में देखना है हमको। तो सबसे ज्यादा यहाँ पे कौन सा है? मध्य प्रदेश, फिर उसके बाद अरुणाचल, मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा फॉरेस्ट कवर है, देन अरुणाचल, उसके बाद छत्तीसगढ़, उसके बाद उड़ीसा, उड़ीसा। तो इस बेस पे Madhya Pradesh, Arunachal, Chhattisgarh, Orissa, option A will be correct answer. Madhya Pradesh, Arunachal Pradesh, Chhattisgarh, Orissa, ये क्या है? सर्वाधिक वनाच्छादित वाले राज्य घटते क्रम में। अगले प्रश्न 81, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में कितने प्रतिशत जनसंख्या ग्रामीण क्षेत्र में निवासरत है? भारत में जनसंख्या कितने परसेंट ग्रामीण, ग्रामीण क्षेत्र में निवासरत है? Sixty, sixty eight point eight zero, अड़सठ दशमलव आठ शून्य परसेंट कहाँ पे है? भारत की जनसंख्या गांवों में रहती है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते क्वेश्चन नंबर 82, भारत में कौन सा क्षेत्र भारत का सबसे बड़ा कोयला क्षेत्र है? Following regions is the largest coal field in India. Largest coal field कौन सा है? तो झरिया, झरिया, झरिया जो है भारत का सबसे लार्जेस्ट कोल फील्ड है। यह कहाँ पे है? यह झारखंड में स्थित है, झारखंड में सिचुएटेड है। कौन सा? झरिया, जो भारत का सबसे बड़ा कोयला क्षेत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कर्नाटक का गुलबर्गा गोगी क्षेत्र किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? तो कर्नाटक का गोगी गुलबर्गा किसके लिए प्रसिद्ध है? यूरेनियम के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, यूरेनियम के लिए प्रसिद्ध है। और यूरेनियम के, के लिए और कौन सा है? एक महत्वपूर्ण और स्थान है, उसको आपको भूलना नहीं है, जादूगोड़ा। जादूगोड़ा में यूरेनियम का भंडार है और ये कहाँ पे है जादूगोड़ा? तो ये भी हमको झारखंड में मिलने, मिलता है। झारखंड, झारखंड का जादूगोड़ा जो है यूरेनियम के लिए प्रसिद्ध है। क्वेश्चन नंबर 84, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? भारत थोरियम उत्पादन की दृष्टि से सबसे संपन्न देश है। भारत थोरियम उत्पादन की दृष्टि से संपन्न देश है, बिल्कुल। भारत थोरियम का उत्पादन केरल राज्य की मोनाजाइट रेत से होता है, बिल्कुल सही। पिच ब्लेंड यूरेनियम का अयस्क है। तातापानी झारखंड में स्थित प्रमुख भूतापीय ऊर्जा क्षेत्र है। यह गलत हो जाता है क्योंकि तातापानी कहाँ पे? झारखंड में ना होकर कहाँ पे है? छत्तीसगढ़ पे है, छत्तीसगढ़ पे है।
तो पहला सही, भारत थोरियम उत्पादन में संपन्न देश है। थोरियम कहाँ पे है? केरल राज्य में मोनाजाइट रेत से होता है। पिच ब्लेंड यूरेनियम का एस्क है। और तातापानी झारखंड में ना होकर छत्तीसगढ़ में स्थित है। तो इस तरह से असत्य कथन कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन डी, क्योंकि तातापानी कहाँ झारखंड में ना होकर कहाँ पे है? तातापानी छत्तीसगढ़ में है, छत्तीसगढ़ में है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय जल मार्ग थ्री कितन किनके बीच में स्थित है? नेशनल वाटरवे थर्ड, थर्ड किसके बीच में? तो हम सबसे पहले सबको जानते हैं। नेशनल वाटरवे वन किसके किसके बीच में है? तो ये प्रयागराज से, प्रयागराज से आप बताइए कहाँ तक है? प्रयागराज, प्रयागराज से हल्दिया तक नेशनल वाटरवे वन है। और टू कहाँ तक है? टू सदिया से धुबरी है, सदिया, सदिया से धुबरी ये टू है। और नेशनल वाटरवे थर्ड किसके बीच में है? कोल्लम टू कोल्लम, कोल्लम से कहाँ तक है बताइए? कोल्लम से कोट्टापुरम, कोट्टापुरम तक ये नेशनल वाटरवे थ्री है। और थ्री पूछ रहा है तो थ्री का सही जवाब हो जाएगा कोकलम से कोट्टापुरम। नेक्स्ट क्वेश्चन 86, कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? सरदार सरोवर बांध नर्मदा नदी, तिलैया बांध कोनार नदी, यही गलत ऑप्शन हो जाता है क्योंकि तिलैया बांध की कहाँ पे है? तिलैया बांध कोनार नदी में ना होकर बराकर नदी में है। किस पे है? बराकर, बराकर नदी में है, बराकर नदी में है। तिलैया बांध किस में है? तो ये बराकर, बराकर नदी में तिलैया बांध है। तो ये गलत जवाब हो जाता है, यही सुमेलित नहीं होगा। गांधी सागर चंबल बिल्कुल सही, नागार्जुन सागर बांध कृष्णा नदी। एक बार फिर देखते हैं हम, सरदार सरोवर नर्मदा, गांधी सागर चंबल और नागार्जुन सागर कृष्णा। तिलैया बांध किसमें है? तो तिलैया बराकर नदी में है। और ये बराकर नदी कहाँ पे? झारखंड राज्य में स्थित है, ये भी ध्यान रखना है आपको। बराकर कहाँ पे है? झारखंड में स्थित है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 87, भारत, दक्षिण भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? तो मैनचेस्टर पर क्वेश्चन है तो एक बार आप देख लीजिए। भारत का मैनचेस्टर, पहली चीज तो भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? तो ये अहमदाबाद को कहा जाता है। अहमदाबाद को क्या कहा जाता है? भारत का मैनचेस्टर। अब उत्तर भारत का, नॉर्थ इंडिया, नॉर्थ इंडिया उत्तर भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? तो कानपुर को कहा जाता है, कानपुर को कहा जाता है। और सदर्न इंडिया, दक्षिण भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? तो ये कोयम्बटूर को कहा जाता है। किसे? कोयम्बटूर को कहा जाता है। अब प्रश्न में क्या पूछा गया है? दक्षिण भारत का मैनचेस्टर, तो सही जवाब क्या हो जाएगा? Option B Coimbatore. Coimbatore को दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 88, ओरांग नमेरी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो ओरांग नमेरी कहाँ पे स्थित है? तो ये असम में स्थित है, ओरांग और नवेरी। और इसके अलावा कौन से दो और है, उनको भी नहीं भूलना है असम के, ये बहुत महत्वपूर्ण है, एक मानस और दूसरा काजीरंगा। काजीरंगा ये क्या है? नेशनल पार्क है, कहाँ पे? असम में। और दो और प्रश्न में क्या है? ओरांग और नमेरी, ये सब कहाँ स्थित है? असम में स्थित है। अगला प्रश्न, यहाँ पे अभयारण्य है, सेंचुरी है, दूसरे तरफ स्टेट है। अबोहर अभयारण्य कहाँ पे है? अबोहर अभयारण्य पंजाब में है, बिल्कुल सही। डाम्फा मणिपुर, डाम्फा मणिपुर में ना होकर कहाँ पे है? डाम्फा अभयारण्य ये मिजोरम में है, मिजोरम में है, मिजोरम में ध्यान रखना है। नामदफा अरुणाचल प्रदेश बिल्कुल सही। पाखाल अभ्यारण्य तेलंगाना बिल्कुल सही। तो ये सही जवाब क्या हो जाएगा? डम्फा, ऑप्शन बी डम्फा मणिपुर में ना होकर मिजोरम में है। एक बार फिर देखिए, इसको लर्न करना होगा। अबोहर कहाँ पे है? पंजाब में है। डाम्फा अभ्यारण्य कहाँ पे है? मिजोरम में, मिजोरम में है। नामदफा कहाँ पे है? अरुणाचल प्रदेश है। अब पाखाल कहाँ? तेलंगाना है। तो ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। जनसंख्या के अनुसार सर्वाधिक दस की वृद्धि, जनसंख्या के अनुसार सर्वाधिक दस की वृद्धि वाले राज्य हैं। सर्वाधिक दस की वृद्धि वाले राज्य कौन से हैं, इसको भी हम पहले देख लेते हैं एक साथ। तो सबसे ज्यादा दस की वृद्धि हुआ है कहाँ पे? मेघालय में। मेघालय में हुआ। मेघालय में वृद्धि कितनी थी? Seven twenty seven point nine percent है। फिर उसके बाद आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश में दस की वृद्धि हुई है ट्वेंटी सिक्स परसेंट। फिर इसके बाद बिहार है, बिहार में दस की वृद्धि हुई है ट्वेंटी फाइव पॉइंट फोर परसेंट। इसके बाद मिजोरम है, मिजोरम में दस की वृद्धि कितनी हुई है? Twenty three point five percent. तो सबसे ज़्यादा दस की वृद्धि मेघालय, फिर आंध्र, फिर बिहार, फिर मिजोरम में। अब हम इसी के अकॉर्डिंग सही जवाब को ढूंढते हैं, तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, मेघालय, आंध्र प्रदेश, बिहार और मिजोरम। ये क्या है? सर्वाधिक दस की वृद्धि वाले राज्य हैं घटते क्रम में। Highest decadal growth in terms of population कौन से? Meghalaya, then Andhra Pradesh, then Bihar, then Mizoram. Bharat में प्रथम हरित क्रांति किन फसलों को सर्वाधिक लाभ हुआ? प्रथम हरित क्रांति में किसका लाभ हुआ सबसे ज्यादा? गेहूं और चावल। गेहूं चावल। सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, गेहूं और चावल, wheat and rice. First green revolution में मोस्ट बेनिफिटेड क्रॉप कौन सी है? वीट एंड राइस है। और हरित क्रांति, जो प्रथम हरित क्रांति है उसको जन्मदाता भारत में किसे कहा जाता है? इसको याद रखना है, एम एस स्वामीनाथन को कहा जाता है। एम एस, एम एस स्वामीनाथन को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 92, खाद्य सुरक्षा 2013 के तहत भारत की लगभग कुल कितने प्रतिशत आबादी को शामिल किया गया है? Approximately what percentage of the total population of India has been covered under the food security act 2013? Food security act 2013 के तहत भारत की कुल आबादी, अगर प्रश्न में पूछ रहा है कि टोटल पॉपुलेशन, तो टोटल पॉपुलेशन कितनी कवर्ड है? Total population food security act के अंदर 67% कवर है। Total population covered under food security act 67%। अगर क्वेश्चन में पूछ रहा है कि टोटल ग्रामीण पॉपुलेशन कितना है, टोटल रूरल पॉपुलेशन कितनी कवर है, तो टोटल रूरल पॉपुलेशन अगर पूछता है तो ये हो जाएगा 75%। 75% टोटल रूरल पॉपुलेशन कवर्ड है अंडर फूड सिक्योरिटी एक्ट, खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत। और अगर अर्बन पूछा जाता है, अर्बन, तो अर्बन 50%, टोटल टोटल का 50% पॉपुलेशन अर्बन पॉपुलेशन कवर्ड है अंडर फूड सिक्योरिटी एक्ट। और टोटल अगर पूछ लेता कुल कितने प्रतिशत आबादी कवर्ड है, तो एक 67% हो जाएगा। टोटल फूड सिक्योरिटी एक्ट में 67%, और अगर इसी को कैटेगरी करें तो रूरल में 75% एंड अर्बन में शहरी जनसंख्या में 50% कवर है। तो इस तरीके से इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 93, सरकार द्वारा दूसरी हरित क्रांति, दूसरी हरित क्रांति क्यों शुरू की गई? तो दूसरी हरित क्रांति का उद्देश्य क्या था? तो इसका उद्देश्य था टिकाऊ दृष्टिकोण के साथ कृषि उत्पादन को बढ़ावा देना। यही सही जवाब हो जाएगा। To promote agriculture production with the sustainable approach, टिकाऊ दृष्टिकोण के साथ कृषि उत्पादन को बढ़ावा देना, यही दूसरी हरित क्रांति का उद्देश्य था। तो इस तरह से इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे क्या दिया गया है, कुछ फसल के नाम दिए हुए हैं क्रॉप के, और इसमें पूछा गया कौन सी रबी की फसलें हैं, कौन सी रबी क्रॉप्स है। तो रबी क्रॉप्स में हम देखते हैं तो रबी क्रॉप्स में क्या जाता है, एक तो चना आ गया, दूसरा सरसों आ गया, और क्या जाता है, चना सरसों, चना सरसों। तो ये, अ, ऑप्शन में कौन से है, फोर फाइव, फोर फाइव। तो ये ऑप्शन ए सही जवाब हो जाएगा, चना और सरसों। ग्राम और मस्टर्ड ये कौन सी है, ये रबी की क्रॉप्स। और इसके अलावा बाजरा, गन्ना और चावल ये किसकी है, एक खरीफ की क्रॉप है, खरीफ, खरीफ की क्रॉप है। तो यहाँ पे पूछा हुआ है रबी की क्रॉप, तो ऑप्शन ए सही जवाब हो जाएगा, चना और सरसों। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 95, दालमा वन जीव अभयारण्य किस राज्य में स्थित है? In which state Dalma forest wildlife sanctuary located? तो डालमा वन जीव अभयारण्य कहाँ पे है? तो ये झारखंड राज्य में है, झारखंड राज्य में है। तो सही जवाब इसका क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए झारखंड राज्य में है। और इसको कब स्थापित किया गया, 1975 में, 1975 में इसको शुरुआत हुई थी। और ये कहाँ पे है, झारखंड में, ध्यान रखना है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 96, गिरना, कोयना एवं भीमा जैसे परियोजनाएं किस राज्य में स्थित है? तो गिरना, कोयना और भीमा कहाँ पे स्थित है? तो हमको ये देख लेना है गिरना कहाँ पे है, गिरना परियोजना गिरना नदी में है, ये भी ध्यान रखना है। गिरना परियोजना कहाँ पे है, गिरना नदी में है। कोयना परियोजना कहाँ पे है, कोयना नदी में है, कोयना नदी में है। और भीमा परियोजना किस में है, इसको ध्यान रखना। भीमा परियोजना कहाँ है, पावना नदी में है। और एक क्या है, ये सारी बहुउद्देशीय परियोजनाएं हैं। और एक कहाँ पे स्थित है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ये महाराष्ट्र में। गिरना, कोयना और भीमा ये सारी कहाँ पे है, ये महाराष्ट्र में स्थित है। तो परियोजनाएं किस राज्य में स्थित है, तो महाराष्ट्र में स्थित है। और किस नदी पे बनी है इसको भी ध्यान रखना है। गिरना हमको गिरना नदी में दिखती है, कोयना कोयना में, और भीमा, भीमा जल विद्युत परियोजना किसमें है, पावना नदी में है, इसको ध्यान रखना है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 97, भारत के भूस्खलन के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। हमको क्या देखना है, statement regarding landslide in India. तो भारत के मध्य भाग में भूस्खलनों का अभाव पाया गया है, ये बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ये बिल्कुल सही ऑप्शन है कि भारत के जो मध्य भाग है वहां पे absence of landslide in the central part India, central part में एब्सेंस है। नेक्स्ट, हिमालय भूस्खलन से सबसे ज्यादा असुरक्षित है, बिल्कुल सही, हिमालय जो है भूस्खलन से सबसे ज्यादा असुरक्षित है। और तीसरा जवाब, पश्चिमी घाट में हिमालय की अपेक्षा कम भूस्खलन होता है, ये भी बिल्कुल सही बात है। हालाँकि पश्चिमी घाट और हिमालय दोनों भी भूस्खलन लैंडस्लाइड से प्रभावित है, पर अगर हम कंपेयर करते हैं तो हिमालय में पश्चिमी घाट के अपेक्षाकृत ज्यादा भूस्खलन को देखने को मिलता है। तो प्रश्न में क्या पूछा हुआ, असत्य कौन से हैं, तो ज-, हमने देखा कि तीनों स्टेटमेंट क्या है, करेक्ट है। तो सही जवाब क्या हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। एक बार फिर देख लेते हैं। तो ये पहला ऑप्शन क्या है, there is absence of landslide in the central part of India, बिल्कुल correct. Himalaya and Western Ghat are the most vulnerable to landslide, ये भी बिल्कुल सही ऑप्शन है। यहाँ पे इंग्लिश में हम देखते हैं तो इंग्लिश में एक ऑप्शन नहीं है, जैसे हिमालय भूस्खलन से सबसे ज्यादा असुरक्षित है, ये ऑप्शन नहीं है। इस तरह से इसका सही जवाब हो जाएगा option D, none of these. Question number 98, Bharat का कौन सा क्षेत्र गर्म हवा लू से प्रभावित है? तो लू से प्रभावित क्षेत्र कौन सा है? तो भारत का उत्तरी और जो मध्य क्षेत्र है, उत्तरी मध्य क्षेत्र है, यहाँ पे हमको लू जो एक क्या है, स्थानीय पवन है, क्षेत्रीय पवन है, देखने को मिलती है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा northern in central region of India affected by loo. Next question, इसमें हमको क्या करना है, एक तरफ प्रोजेक्ट है, दूसरे तरफ स्टेट है, उनको करेक्ट क्या करना है, मिलाना है। पहला भद्रा परियोजना, भद्रा परियोजना कहाँ पे है? तो भद्रा परियोजना कर्नाटक में है। सेकंड है पनामा परियोजना, तो पनामा कहाँ है? गुजरात में है। टिहरी परियोजना कहाँ पे है? तो टिहरी उत्तराखंड में है और फरक्का पश्चिम बंगाल में है। एक बार फिर से देखते हैं हम, तो भद्रा परियोजना कहाँ पे है? भद्रा कर्नाटक में है। पनामा प्रोजेक्ट कहाँ पे है? गुजरात में है। टिहरी उत्तराखंड में है और फरक्का वेस्ट बंगाल में है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? Nine A two B one C four D three, ये करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। तो option B is the correct answer. अब हम लास्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भारत का कौन सा भाग चक्रवात आपदा के लिए सर्वाधिक संवेदनशील है? तो मोस्ट सेंसिटिव किसके लिए, साइक्लोन डिजास्टर के लिए कौन सा एरिया है? तो भारत का जो पूर्वी घाट है, ईस्टर्न घाट है, यहाँ पे सबसे ज्यादा हमको क्या साइक्लोन इंपैक्टेड देखने को मिलता है, क्योंकि ज्यादातर जो चक्रवात आती है वो कहाँ से आती है? बंगाल की खाड़ी से उत्पन्न होती है। इसी वजह से पूर्वी तट जो है अपेक्षाकृत पश्चिमी तट के ज्यादा संवेदनशील है। तो इस तरीके से हमने पूरे 100 क्वेश्चन को देखा और उसकी डिटेल्ड एनालिसिस की। अगर यह वीडियो आप लोगों को पसंद आ रहा है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करिए और अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए। Thank you so much.